Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर से हम लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 9th economics का चैप्टर। चैप्टर है poverty as a challenge. देखिए चैप्टर का हेडिंग अगर आप समझते हो, poverty as a challenge, मतलब poverty को चैलेंज की तरह कंसीडर किया जा रहा है। हम स्टार्ट यहीं से करेंगे। तो why poverty is considered as a challenge, ठीक है, how how Y, जो आपको कहना समझ लो कि Poverty जो है, गरीबी जो है, वो एक, एक तरह से एक चैलेंज कैसे हो सकता है, क्या है उसमें, ठीक है। तो वो मैं आपको बताता हूं। सिंपल सी चीज क्या होता है कि अभी तक हमने जो दूसरे पिछले दो चैप्टर्स जो पढ़े थे, तो पिछले दो चैप्टर्स में हमने एक बेसिक कंसेप्ट देखा फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन से रिलेटेड, इकोनॉमी कैसे काम करती है ह्यूमन बींग्स के बारे में, ठीक है। तो ह्यूमन बींग्स के बारे में हमने ये देखा कि ह्यूमन बींग्स को कैसे कैपिटल में कन्वर्ट किया जा सकता है। अब सवाल ये आता है कि जब आप देखते हो एसेट और लाइबिलिटी, तो अधिकतर ये देखने को मिलता है कि poverty टेंड्स टुवर्ड्स लाइबिलिटी, ठीक है। जो poverty होती है, गरीबी क्या करती है, हमारे देश में एक लाइबिलिटी बन जाती है, ठीक है। आपको क्या करना होगा कि वो अंडर प्रिविलेज सेक्शन बन जाएगा, फिर उसका स्पेशल ध्यान रखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो वो एक चैलेंज होती है। गरीब होगा इंसान तो वो विशियस साइकिल में फंस जाएगा, ठीक है, वो एजुकेटेड नहीं होगा। ऐसा यूजुअल देखो, स्टीरियोटाइप नहीं बनाना हमें, एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there. तो हम क्या कहेंगे कि गरीबी के चलते आदमी एजुकेशन को अफोर्ड नहीं कर पाएगा, क्वालिटी एजुकेशन को अफोर्ड नहीं कर पाएगा। अब जब वो एजुकेशन को अफोर्ड नहीं कर पाएगा तो उसका, उसका नेगेटिव साइड क्या होगा, उसका नेगेटिव साइड ये होगा कि एजुकेशन नहीं है, एजुकेशन के कारण क्या होगा, अपनी हेल्थ कंडीशन पर सही ध्यान नहीं दे पाएगा। एजुकेशन क्यों नहीं, क्योंकि पैसा नहीं है। तो अब जब वो पैसे ना होने के कारण पढ़ नहीं पाया तो आगे भी पैसे नहीं कमा पाएगा, तो ये एक सर्कल बन जाएगा। फिर ये इस विशियस साइकिल से ऊपर कैसे आना है, ठीक है, और ऊपर कैसे आना, ये चैलेंज हो गया आपके सामने। तो अल्टीमेटली विशियस साइकिल से ऊपर आना मतलब poverty से ऊपर आना। तो poverty भी क्या हो गया, एक तरह का चैलेंज ही हुआ आपके सामने। आया समझ में? तो ये चैप्टर की हेडिंग है जो अपने आप को सेल्फ एक्सप्लेनेटरी कि हाँ poverty अपने आप में क्या एक समस्या है, एक चैलेंज है और उसे कैसे ओवरकम करना है। क्लियर? ये यहां तक हुआ। अब अगर देखा जाए तो poverty is considered as a multi dimensional problem. Multi dimensional problem मतलब क्या है कि poverty सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं है कि पैसे नहीं है इस कारण से प्रॉब्लम है, वो पैसे नहीं है इसी कारण से दूसरी भी बहुत सारी चीजें जो मैंने अभी बताई आपको, पैसे नहीं है, शिक्षा नहीं मिल पाएगी, सही स्वास्थ्य नहीं मिल पाएगा, सही हेल्थ फैसिलिटीज नहीं मिल पाएगी, ठीक है। एक सोसाइटी में जो कह सकते हैं कि मान लो जितनी भी प्रॉब्लम्स है तो प्रॉब्लम्स के टुवर्ड्स क्या रहेगा कि पुअर जो सेक्शन है, पुअर जो स्ट्रेटा है, वो ज्यादा प्रभावित होगा उससे, वो ज्यादा इन्फ्लुएंस होगा उससे। तो ये सारी समस्याएं जुड़ी रहती है। तो poverty is a multi dimensional problem. Poverty को सिर्फ आप पैसों की कमी तक मत देखिए, poverty के चलते दूसरी भी बहुत सारी तरह तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है और कर, कर रहे हैं लोग, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि आपने गरीबी तो बोल दी है, लेकिन गरीब कौन है, ठीक है, who are poor, आप किसे कंसिडर करते हो पुअर? जब आप पुअर की बात करते हो तो आपके मन में, मतलब मैंने आपसे कहा कि एक गरीब इंसान, एक कहानी सुनाओ, चलो एक गरीब इंसान मैंने कहा, तो क्या इमेज आपके मन में बनती है, ठीक है। एक गरीब इंसान कहते से आपकी इमेज में, आपके मन में ये इमेज बनेगी कि कोई इंसान होगा जिसके कपड़े फटे से होंगे, ठीक है, जो बहुत दुबला पतला होगा, या फिर कह सकते हैं जो अलग से ही अंडर नरिश्ड दिख रहा होगा, फिर उसका रहता कहाँ होगा, वो तो झुग्गी वगैरह में रहता होगा, इस तरह से आप कंसिडर कर रहे हो, ठीक है। छोटे बच्चे होंगे जिनके कपड़े फटे से होंगे, जो कह सकते हैं कि ऐसा लग रहा होगा बहुत दिनों से नहाए नहीं है, ये सारी चीजें। तो अब जब हम बात करते हैं कि who are poor, तो आप ये एक इमेज बना लेते हो गरीबों की। लेकिन अब जब हम ये पूरा चैप्टर पढ़ेंगे ना poverty as challenge, तो आपको इस चीज पे कंसेप्ट क्लैरिटी मिलेगी कि नहीं नहीं, Poverty जो है तो Poverty को आप सिर्फ ऐसे मत देखो, Poverty मल्टी डायमेंशनल प्रॉब्लम है, ठीक है। Poverty जो है, जो मल्टी डायमेंशनल प्रॉब्लम कह रहे हैं ना हम, तो वो कैसे मल्टी डायमेंशनल प्रॉब्लम है, उस चीज को आप बहुत ही अच्छी तरह से समझ पाएंगे इस पूरे चैप्टर में। ये एक बेसिक इंट्रोडक्शन वीडियो है जिसमें मैं आपको क्या बताने वाला हूं, जिसमें मैं आपको बताने वाला हूं Poverty और Poverty से जुड़े हुए कुछ कंसेप्ट्स, कैसे वो चैलेंज है, ये तो बता दिया है। और अब हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, तो इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ेंगे देखिए। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पहली चीज, what we are going to study in, what we are going to discuss in this chapter is two typical cases of poverty, ठीक है, रूरल एंड अर्बन केसेस। तो ये दोनों कहानियां पढ़ेंगे हम इस चैप्टर में, ठीक, कि Poverty जो है तो सिर्फ और सिर्फ ऐसा नहीं है कि गांव में ही देखने को मिलती है गरीबी या फिर सिर्फ शहरों में देखने को मिलती है, दोनों जगह, रूरल केस में भी देखेंगे, अर्बन केस में भी देखेंगे कि Poverty क्या है। दो अलग-अलग हाइपोथेटिकल स्टोरीज के थ्रू देखेंगे, दोनों में हम कंट्रास्ट करेंगे, दोनों में एनालाइज करेंगे चीजों को कि क्या सही है क्या गलत है, कौन सी Poverty ज्यादा भयानक है, रूरल एरिया में ज्यादा Poverty दिक्कत देती है या फिर अर्बन एरिया में, ठीक है। तो एक कंडीशन हम ये देखेंगे। दूसरा, what is poverty, तो वही वाली बात है कि poverty, who are poor, what is poverty. तो इस Poverty की हम क्या करेंगे, स्पेसिफिक डेफिनेशन देखेंगे, what is poverty, how it is seen by social scientist. जो सोशल साइंटिस्ट कौन होते हैं, तो जो सोशल सब्जेक्ट्स के साथ में एक्सपेरिमेंट करते हैं, सोशल सब्जेक्ट्स के साथ मतलब जो सोसाइटी को स्टडी करते हैं। जैसे साइंटिस्ट क्या करते हैं, जो कोर साइंटिस्ट होते हैं, तो केमिस्ट्री के कोई साइंटिस्ट है तो कुछ केमिस्ट्री केमिकल्स वगैरह के साथ में क्या करेंगे, एक्सपेरिमेंट करेंगे। तो वैसे सोशल साइंटिस्ट मतलब जो सोसाइटी को समझते हैं, सोसाइटी के अलग-अलग इश्यूज को साइंटिस्ट की तरह साइंटिफिक वे में पढ़ते हैं, समझते हैं ना, वो सोशल साइंटिस्ट हो गए। तो अब हम देखेंगे Poverty क्या है, सोशल साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग Poverty क्या होती है, इसमें दो चीजें देखेंगे, ठीक है, सो, सोशल एक्सक्लूजन और वल्नरेबिलिटी। तो सोशल एक्सक्लूजन क्या होता है, वल्नरेबिलिटी क्या होती है, इन दोनों चीजों को हम क्या करेंगे, समझेंगे। तो ये हमारा ब्रॉड आउटलाइन होने वाला है, क्लियर है, ये हमारा ब्रॉड आउटलाइन होने वाला है what we are going to discuss in this chapter में। टिपिकल केसेस देखेंगे, Poverty के बारे में देखेंगे। अब जब Poverty हमने समझ ली है तो आप किसको गरीब कहोगे, किसको अमीर कहोगे, ये डिपेंड करता है <clears throat> सॉरी, ये डिपेंड करता है Poverty लाइन के ऊपर। तो हम Poverty लाइन को भी समझेंगे कि Poverty लाइन क्या होती है, ठीक है, Poverty लाइन को समझेंगे। फिर Poverty एस्टिमेट्स को समझेंगे हम। Poverty एस्टिमेट्स को क्या मतलब, आपने एक लाइन खींच दी यहाँ पे, इससे ऊपर सारे अमीर, ठीक है, इससे नीचे सारे गरीब, ये तो आपने बोल दिया है। लेकिन अब ये Poverty एस्टिमेट करने का तरीका क्या है, ये लाइन कौन खींचेगा, लक्ष्मण रेखा थोड़ी ना है कि लक्ष्मण जी आके खींचेंगे। तो ये Poverty एस्टिमेट कैसे किया जाता है उस चीज को समझेंगे। Poverty लाइन, Poverty एस्टिमेट, फिर वल्नरेबल ग्रुप्स कौन कौन से होते हैं सोसाइटी में, तो रूरल एरिया, अर्बन एरिया, दोनों के रेफरेंस से वल्नरेबल क्या होता है ये यहाँ पे भी पढ़ेंगे हम, ठीक है। तो ये बेसिक ब्रॉड आउटलाइन होने वाली है। फिर इंटर स्टेट डिस्पैरिटी, अब देखो ये भी बहुत अच्छी इंटरेस्टिंग चीज है कि हमारे देश में जो गरीबी अमीरी है तो वो इंटर स्टेट डिस्पैरिटी में बटा हुआ है, मतलब कुछ स्टेट्स अमीर हैं, कुछ स्टेट्स गरीब हैं। मतलब देश में तो जो सीन है Poverty का पूरे देश के लिए रहेगा, लेकिन पूरे देश में भी कुछ स्टेट्स के पास पैसा है, कुछ स्टेट्स के पास पैसा नहीं है। तो उस इंटर स्टेट डिस्पैरिटी को हम क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। अब causes of poverty, causes of poverty में कॉज ऑफ Poverty क्या है कि गरीबी तो है, अब गरीबी क्यों है, what are the reasons for poverty, तो इस चीज को हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। कॉज ऑफ Poverty, फिर है एंटी Poverty मेजर्स। तो एंटी Poverty मेजर्स में क्या देखेंगे कि गरीबी है तो उसको हटाने के लिए क्या किया गया है। और the challenge ahead में हम लास्ट टॉपिक जो होगा हमारा उसमें ये पढ़ेंगे कि किस तरह से गरीबी को खत्म करने के बाद में और भी क्या हमारे सामने चैलेंजेस। हमने कोशिश तो करी एंटी Poverty मेजर्स में, लेकिन अभी भी पूरी तरह से गरीबी खत्म नहीं हुई है, तो क्या-क्या चैलेंजेस और सामने नए हैं हमारे। तो ये ब्रॉड आउटलाइन है पूरी चैप्टर की जिसे हम डिस्कस करने वाले हैं। I hope आपको Poverty मल्टी डायमेंशनल प्रॉब्लम कैसे है वो समझ में आया, ठीक है, और poverty as a challenge क्या चीज है वो समझ में आया। इस चैप्टर में हम स्टार्ट करते हैं two typical cases of poverty. सवाल हमारा ये है कि Poverty होती क्या है। पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जैसे मैं पुअर, who is poor, आपसे क्वेश्चन पूछा गया तो आपके मन में तरह तरह की इमेजेस बनती है कि गरीब आदमी जो होगा तो उसके कपड़े फटे होंगे, ठीक है, दुबला पतला सा मलनरिश होगा वो। तो ये सारे हमारे आ, मतलब विजुअलाइजेशन होते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, वही केसेस को देखने वाले, Poverty आखिरकार होती क्या है। तो अब देखो दो केसेस पढ़ेंगे, अर्बन केस और रूरल केस। अब अर्बन केस मतलब शहर, शहर में किस तरह की गरीबी देखने को मिलती है, और रूरल केस में हम देखेंगे कि ग्रामीण क्षेत्र में, गांव में किस तरह की गरीबी देखने को मिलती है। इसका मतलब क्या है कि गरीबी सिर्फ शहर या फिर सिर्फ गांव तक सीमित नहीं है, गरीबी दोनों जगह पाई जाती है। Poverty is being observed in both the areas, rural areas and urban areas. तो अब हमारे पास दो स्टोरी है, story of Ramsaran and story of Lakha Singh, ठीक है। तो स्टोरी ऑफ रामसरन में हम देखेंगे कि रामसरन एक शहर में रहते हैं, एक वीट फ्लोर मिल जो है वहां पे काम करते हैं वो, ठीक है। सैलरी कोई ऐसा नहीं है कि बहुत लैक्स में मिल रही है उन्हें, ठीक। तो वहां पे क्या है, कम सैलरी पे काम करना पड़ रहा है, कुछ पंद्रह सौ अठारह सौ रुपए है। तो फैक्ट्स पे मत जाना आप, आप कंसेप्ट समझना, ठीक है। और उसके बाद में क्या है कि रामशरण का फैमिली साइज जो है वो भी बड़ा है, छह लोग हैं इंक्लूडिंग रामशरण, तो उसमें क्या क्या है, कौन कौन आ जाएगा सब, चार बच्चे, एक वाइफ है, तो ये एक फैमिली साइज भी बड़ा हो गया, ठीक है। अब ऐसा भी नहीं कि बहुत बड़ा डुप्लेक्स है, एक छोटी सी आ, क्या कह सकते हैं आउटस्कर्ट्स में शहर की एक छोटी सी बस्ती में क्या करते हैं वो रहते हैं, ठीक है। सिंगल रूम जो है वो रेंट पे लेके रह रहे हैं वो। अब अगली चीज क्या है और कि रामशरण को पैसे कम मिल रहे हैं, फैमिली साइज बड़ा है, फैमिली साइज बड़ा उसके साथ साथ में क्या अब इतने चार बच्चे हैं तो चार बच्चे जो हैं तो छोटे बच्चे इन्फेंट से लगा के बारह साल तक के एज ग्रुप में बच्चे हैं वहां पे। तो रामशरण काम कर रहे हैं, उसके साथ साथ में रामशरण के ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी उनके फादर की भी है। गांव में जो पिताजी हैं तो गांव में पिताजी को भी पैसा पहुंचाना रहता है, शहर में वैसे ही महंगाई होती है तो अपनी जरूरतें भी पूरी करना होती है। तो इसके लिए क्या होता है कि रामशरण की जो वाइफ है तो वो भी क्या करती है, काम करती है। क्या काम करती है, डोमेस्टिक वर्कर की तरह काम करती है, तो घर में जाके मेड का काम करती है वो, ठीक है। फिर अब क्या होता है, उन्होंने देखा कि फैमिली इनकम को और सप्लीमेंट करवाना है तो वाइफ कमा रही है आठ सौ रुपए और जो सबसे बड़ा बेटा है तो बड़े बेटे को भी उन्होंने काम पे लगा दिया है, तीन सौ रुपए वो टी स्टॉल पे काम करके कमाता है। तो आप देखोगे कि अर्बन केस में जो poverty है तो वो क्या कर रही है, poverty के कारण फैमिली के हर इंसान को क्या करना पड़ रहा है, काम काम करने के लिए जाना पड़ रहा है ताकि वो अपनी फैमिली इनकम को सपोर्ट कर सके, सप्लीमेंट कर सके। अगली चीज और क्या हो रही है इस पे, अगली चीज इस पे एक ये भी हो रही है यहाँ पे कि ऐसा नहीं है कि बहुत लग्जरियस लाइफ जी रहे हैं वो, ठीक है। घर में नया सामान आ जाना, सोप आ जाना, ठीक है, ऑयल आ जाना, यही लग्जरी हो जाती है उनके लिए। कपड़े जो हैं तो यूजुअली क्या होते हैं कि बड़े भाई के कपड़े छोटे पहन रहे हैं, मतलब चार बच्चे हैं ना तो वो लाइन में उतरते जाते हैं कपड़े और छोटे वाले बच्चों को मिलते जाते हैं। कभी कभार साल में एक बार नए कपड़े आ जाएं तो लग्जरी। तो इस तरह से हमने अर्बन केस देखा poverty का। स्टोरी आप भी पढ़िएगा, मैंने आपको एक आउटलाइन दे दी है, ठीक है। अब रूरल केस देखें, अगर लाखा सिंह की कहानी देखें तो लाखा सिंह भी क्या कर रहे हैं, वो भी एक फार्म लेबर की तरह काम करते हैं, ये रूरल एरियाज में, ठीक है। फार्म लेबर की तरह काम करते हैं तो दिन भर मेहनत करने पे कहीं पचास रुपए मिलते हैं पर डे, और ये गारंटी नहीं कि काम पूरे तीसों दिन मिलना है महीने के, ठीक है, आधे दिन काम नहीं मिलेगा। तो उस सेंस में लाखा सिंह की भी कंडीशन क्या है, बहुत खराब है। लाखा सिंह के फादर जो है तो फादर को क्या हो गया है, टीबी की बीमारी है। लाखा सिंह की मदर जो है तो मदर को भी वही बीमारी हो गई है। अब वो पैसों की कमी के कारण टीबी का इलाज भी नहीं करवा पा रहे हैं, ठीक। उसके बाद में अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि लाखा सिंह थोड़ा सा रूरल एरियाज में है तो काम करने पे क्या मिल जाता है उन्हें, काम करने पे कहीं से कुछ खाने की चीजें मिल जाती है, एज ए वेज, पैलेटरी वेज की तरह कह सकते हो, ठीक है। बहुत कम लेवल पे क्या, अब क्योंकि गांव में फूड क्रॉप्स खुद ही ग्रो कर रहे हैं तो किसी क्या हार्वेस्ट पे गए थे, क्रॉप्स ग्रो हुई है तो उसने क्या कर दिया, इन काइंड दे दिया लाखा सिंह को कुछ फूड क्रॉप। वाइफ भी यही फ्यूल वुड कलेक्ट करना, ठीक है, फॉडर को कलेक्ट करना, काटना, ये सारी चीजों में एंगेज रहती है। तो इस तरह से हम देखा क्या कि लाखा सिंह के ऊपर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है फादर मदर की, ये सारी चीजें रामशरण के ऊपर भी है। तो these are the two cases of poverty. In stories को और अच्छे से पढ़िएगा। अब हमारा पार्ट क्या हमें ये समझना है, स्टोरीज पर नहीं, आपसे ऐसा नहीं पूछेंगे रामशरण की कहानी बताओ, ठीक है। क्वेश्चन यहां से निकल के आते हैं, analyse and discuss the two cases of poverty on the following issues. अब हमने poverty देख ली कि सिचुएशन खराब है, पैसों की कमी है। अब उस poverty को हम दो केसेस पे देखते हैं, लैंडलेसनेस, ठीक है, तो एक कारण ये भी, अब इनके पास अपनी खुद की जमीन होती तो खेती करके शायद वो अपना पैसा ज्यादा कमा सकते थे। तो पहला कारण ये हो गया landlessness is no doubt, landlessness is a major factor for poverty. Unemployment, अब देखो अनएम्प्लॉयमेंट क्या है कि यहाँ पे एम्प्लॉयड तो दिख रहे हैं आपको, ये हमने क्या करा था, ये हमने चैप्टर 2 में भी पढ़ा था, डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट वाली चीज है, या फिर कह सकते हैं कि कुछ ना होने से कुछ होना अच्छा है। तो यहाँ पे अनएम्प्लॉयड नहीं है, लेकिन एम्प्लॉयमेंट भी अनएम्प्लॉयमेंट जैसी सिचुएशन में लाके खड़ी कर दे रही है, क्योंकि जो वेजेस मिल रही है बहुत ही मिनिमम है, ठीक। साइज ऑफ फैमिलीज, ये बहुत बड़ी चीज है। अब देखो मान लो यहाँ पे क्या होता कि रामशरण के चार बच्चे की जगह एक ही बच्चा होता तो शायद अपने बच्चे को पढ़ाते पढ़ाते तो जो विशियस साइकिल में घूमते चले आ रही हैं चीजें वो वर्टियस साइकिल में कन्वर्ट हो जाती। लेकिन अब फैमिली साइज ऐसा है कि चार बच्चे एक होता तो फिर भी संभाल लेते, चार चार बच्चों को कहां तक संभालेंगे। तो family size also matters a lot, ठीक है। छोटा फैमिली साइज होता तो शायद उनकी कंडीशंस इंप्रूव हो जाती। लिटरेस इलिटरेसी, इलिटरेसी में अब क्या है, देखो रामशरण को अच्छा काम इसलिए नहीं मिल पा रहा है क्योंकि वो पढ़े लिखे नहीं है। अगर पढ़े लिखे होते तो नो डाउट वो कहीं बेहतर काम कर रहे होते। तो illiteracy is also a major reason for poverty. तो अब आपको ध्यान रखना what are the causes for poverty, और इन दोनों स्टोरीज में ये फैक्टर्स पे अगर आप कंसीडर करोगे तो poverty क्या है कि हाँ कहीं ना कहीं ये फैक्टर्स डायरेक्टली इनडायरेक्टली इन्फ्लुएंस कर रहे हैं poverty को। पुअर हेल्थ एंड माल न्यूट्रिशन, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है। जैसे हमने देखा क्या कि लाखा सिंह के केस में क्या देखने को मिला कि हेल्थ कंडीशन जो है तो वो सही नहीं है, किसकी, उनके फादर की टीबी हो रही है, लेकिन पैसे की कमी के कारण, poverty के कारण वो इलाज नहीं करवा पा रहे। तो ये दिक्कतें रहेगी ही रहेगी, क्या कि poverty के चलते पुअर हेल्थ और माल न्यूट्रिशन होगा ही होगा। यहाँ पे अगर आप देखो रामशरण के बच्चे जो हैं, ठीक है, छोटे बच्चे जो हैं, तो वो they are माल नरिश्ड। जो लड़की है वो क्या कर रही है, स्कूल स्कूल नहीं जाती, वो बच्चे संभाल रही है घर पे अपने छोटे भाई बहनों को। तो ये सारी चीजें होती है, साइज ऑफ फैमिली, ठीक है, और पुअर हेल्थ, माल न्यूट्रिशन, क्योंकि अच्छा खाने को नहीं मिल रहा। दोनों जगह हम देखेंगे तो they are just able to arrange two square of meals, ठीक है, तो दो वक्त का खाना ही सिर्फ अरेंज कर पा रहे हैं, ऐसा नहीं है कि छप्पन भोग लग रहा है वहां पे। क्लियर। चाइल्ड लेबर, हेल्पलेसनेस, तो चाइल्ड लेबर वाला केस भी है यहाँ पे। चाइल्ड लेबर वाला केस कैसे आ गया, हमने देखा कि फैमिली इनकम को सप्लीमेंट करने के लिए रामशरण के बड़े बेटे को जो 12 साल का है काम पे जाना पड़ रहा है, ठीक है। और हेल्पलेसनेस मतलब क्या, चारों तरफ से निराशा ही दिखती उन्हें कि कैसे सिचुएशन सुधरेगी, बेटा पढ़ा होता अगर तो शायद एक उम्मीद लग सकती थी। तो यहां पे आपको समझना इस चीज को, ठीक है, कि poverty का सीधा सीधा रिलेशन है इन सारे फैक्टर्स के साथ में, और इन सारे फैक्टर्स का सीधा सीधा रिलेशन है poverty के साथ में। आगे हम पढ़ेंगे, बहुत बहुत अच्छी लाइन आएगी, cause and consequences, both the things are related in case of poverty, ठीक, आगे पढ़ेंगे चैप्टर में। तो अब अगर हम, अब हमने यहाँ पे एक पिक्चर देखी पूरी poverty की, ठीक है। अब अगर आपसे पूछा जाए what are the indicators which explains poverty, तो हम देखेंगे poverty में hunger and lack of shelter, खान, घर भी कोई बहुत अच्छा नहीं था, ठीक है, ये मिट्टी के घर में रहते थे, ये रेंट लेके रह रहे हैं। तो poverty में क्या होता है, गरीबी होती है, भुखमरी होती है, और साथ ही साथ में और छत, सर पर छत नहीं होती एक बेहतर छत, ठीक है। फिर क्या है, lack of clean water and sanitation facilities. अब आउटस्कर्ट्स में रह रहे हैं, क्या बोलते हैं, छोटी सी झुग्गी में रह रहे हैं, तो वहां पे क्या दिक्कत जाती है, उसके चलते साफ पानी नहीं मिल पा रहा है, सैनिटेशन फैसिलिटीज नहीं मिल पा रही है, ठीक है। तो ये poverty को रिलेट करती है सारी चीजें। अब देखो कोई अगर साफ पानी नहीं पी रहा है, ठीक है, सही साफ सुथरी सैनिटेशन फैसिलिटीज नहीं मिल पा रही है, तो उससे बीमार ज्यादा होंगे, बीमार ज्यादा होंगे, गरीब हैं तो अपना जितना पैसा कमा रहे हैं वो बीमारी में लग जाएगा, तो एक साइकिल में फंस से जाते हैं। आया ना समझ में? लैक ऑफ रेगुलर जॉब, अब हमने देखा यहाँ पे लैक ऑफ रेगुलर जॉब, यहाँ पे कभी काम मिल गया तो मिल गया, नहीं तो नहीं है काम। तो these are the indicators of poverty, या फिर these are the reasons, these are the consequences of poverty, ठीक है। Living with a sense of helplessness, चारों तरफ क्या दिखती है, निराशा ही निराशा दिखती है। तो these are the factors, ठीक है। अब ये क्या है, ये सोसाइटी का सबसे ज्यादा डिप्राइव्ड सेक्शन है जो इन सारे फैक्टर्स पे क्या हो रहा है, मार खा रहा है। और इसीलिए अगर हम बात करें कि poverty खत्म कैसे होगी, तो poverty खत्म, देखो poverty एक रिलेटिव कंसेप्ट है। Poverty रिलेटिव कंसेप्ट कैसा है कि अभी आगे पढ़ेंगे हम कि आप अमेरिका में चले जाओगे तो अमेरिका में जिसके पास कार नहीं वो गरीब इंसान, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कंसेप्ट नहीं है, ठीक है। तो जो सबसे निचला स्तर है उसका अपलिफ्टमेंट ही क्या होगा, poverty का अपलिफ्टमेंट होगा, ठीक है। और महात्मा गांधी जी भी यही कहते हैं, Mahatma Gandhi always insisted that India would be truly independent only when the poorest of its people become free of human suffering, ठीक है। जो poorest of its people become free of human suffering का मतलब क्या है कि जो सबसे गरीब लोग हैं हमारी सोसाइटी के, ठीक है, वो क्या है, उनकी जितनी भी पीड़ाएं हैं, ये सारी पीड़ाएं सहन करना पड़ रही है गरीबी के चलते, अगर वो सारी इन पीड़ाओं से जब मुक्त हो जाएंगे तभी देश सही मायनों में आजाद होगा, ठीक है। अगर आपसे मतलब देखो यहाँ पे क्वेश्चन ऐसे आ सकता है क्या कि what are the indicators of poverty, तो poverty के इंडिकेटर्स है, how people are suffering under poverty, ये हो गया, how people are suffering under poverty and what are your observations, तो आप ये लिखोगे कि इन इन फैक्टर्स पर सफर करना पड़ रहा है, और आपके ऑब्जर्वेशन में आप ये लिख सकते हो कि महात्मा गांधी ने जैसे कहा था, क्या महात्मा गांधी ने जैसे कहा कि इंडिया ट्रू सेंस में इंडिपेंडेंट कब होगा, when the poorest of the people would become free from the human sufferings, जो भी पीड़ाएं हैं, जो भी प्रताड़नाएं हैं, उनसे जब जिस दिन हमारे सोसाइटी के सबसे जो डाउनट्रोडन्स हैं वो फ्री हो जाएंगे, उस दिन देश सच में आजाद होगा, ठीक है। ये सारी चीजें पढ़ ली अब हमने। अब देखो ये तो हमने विजुअलाइज कर लिया किस स्टोरीज के थ्रू, अब हम देखेंगे कि poverty को जो सोशल साइंटिस्ट होते हैं वो कैसे देखते हैं। तो हम पढ़ेंगे poverty लाइन के बारे में। जी हाँ, सुनने में ऐसा लगता ना कि कुछ कबड्डी की लाइन जैसे होती है कि यहाँ इसको टच कर दो तो आप गरीबी से ऊपर, टच कर नहीं पाए तो गरीबी में, ठीक है। तो जी हाँ, बिल्कुल कुछ वैसे ही कंसेप्ट है poverty लाइन का भी। होती क्या है, ये ऐसा नहीं है कि आपको लक्ष्मण रेखा की तरह कहीं खिंची हुई दिखेगी कि हाँ ये लाइन है poverty लाइन, लक्ष्मण जी ने खींच दी है, इसके आगे आ गए तो आप अमीर हो जाओगे, इसके पीछे रह गए तो आप गरीब हो जाओगे, नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन एक लाइन है, ठीक है। क्या है लाइन, किसने बनाई है, कैसे काम करती है, जितने भी डाउट हैं आपके सारे डाउट आज हम इस वीडियो लेक्चर में क्या करने वाले हैं, खत्म करने वाले हैं। देखते हैं क्या है। तो what is poverty line, a benchmark which defines the poverty, as simple as that. जितना ल्यूसिड हो सकता था इतना कि poverty लाइन एक बेंचमार्क है जो बताती है कि poverty क्या है। मतलब देखो आप गरीब किसे बोलोगे वो हमने अभी पिछले कुछ वीडियो लेक्चर्स में समझा क्या कि जिस, जिस इंसान को दो वक्त का खाना नहीं मिल पा रहा सही, हेल्पलेसनेस लैक देखा, सिचुएशन ऑफ हेल्पलेसनेस देखने को मिल रही है, lack of shelter, clean water, ठीक है, सैनिटेशन फैसिलिटी, तो ये सारी चीज़ें तो गरीबी हो गई है। लेकिन अब वही वाली चीज़ है कि आप पेपर पे कैसे अब पढ़ना है ना आपको इस चीज़ को, जो एहसास कर रहा है तो वो तो समझता है क्या गरीबी है, लेकिन आप इसको पढ़ोगे कैसे, आपको एक क्या हो, क्या करना पड़ेगा, एक साइंटिफिक स्टडी डेवलप करना पड़ेगी। तो उसे आप पेपर पे कैसे प्रेजेंट करोगे, तो पेपर पे प्रेजेंट करने के लिए आपने क्या कर दिया, एक बेंचमार्क सेट कर दिया है। और मतलब इस बेंचमार्क से ऊपर जो है वो अबव Poverty लाइन हो गए और नीचे जो है वो बिलो Poverty लाइन हो गए, ठीक है। और वो जो बेंचमार्क है वही क्या कहलाएगा, वो बेंचमार्क कहलाएगा poverty line, as simple as that, ठीक है। तो a common method used to measure poverty is based on income and consumption level. तो हमारी कंट्री में जो रहता है तो सिंपल सी चीज है कि आपने poverty line, poverty line set किस बेसिस पे करी है, जैसे हम देखेंगे वल्नरेबिलिटी, सोशल एक्सक्लूजन, ठीक, उसके बाद में सोशल इंडिकेटर्स, इलिटरेसी वगैरह सारी चीजें पढ़ी थी हमने। तो, तो आप किस बेसिस पे Poverty लाइन सेट करोगे, सोशल एक्सक्लूजन के बेसिस पे, तो सोशल एक्सक्लूजन किसका कैसे और आप कैसे कैलकुलेट कैसे करोगे, आगे समझ में। जैसे मैं आपसे कहूंगा कि मैं अपने स्टूडेंट से बहुत प्यार करता हूं, अब आप कैलकुलेट कैसे करोगे, एक किलोग्राम प्यार करते हैं क्या सर? नहीं ना। तो वो कैलकुलेट यहां पे सोशल एक्सक्लूजन, वल्नरेबिलिटी या फिर दो दूसरे सोशल इंडिकेटर्स हैं, वो नो डाउट Poverty को दर्शाते हैं, लेकिन आप उन्हें कैलकुलेट नहीं कर सकते हो। और आपको एक बेंचमार्क, एक क्या कह सकते हैं, एक कुछ क्राइटेरिया सेट करना होगा। तो क्राइटेरिया सेट करने के लिए आप क्या करोगे, इनकम और कंजम्पशन लेवल को लेते हो, ठीक है। A common method used to measure poverty is based on income and consumption. Income को तो आप मेजर कर सकते हो ना कि आप महीने में इतना कमाते हो, आप महीने में इतना कंज्यूम करते हो, तो वो सेट कर सकते हो आप। तो यहां पे हम वही पढ़ने वाले हैं कि इनकम और कंजम्पशन के थ्रू कैसे, आ, आ, कैसे आप कॉमन मेथड, मतलब ये कैसे कॉमन मेथड बन गई कि आप इनकम और कंजम्पशन से पता लगा सकते हो कि कौन Poverty लाइन के ऊपर है, कौन नीचे है, कौन Poverty लाइन पे है। तो कैसे, देखो सिंपल सी चीज है, आपने क्या कर दिया, एक मिनिमम लेवल सेट कर दिया है। मिनिमम लेवल मतलब आपने क्या बोल दिया कि भैया जैसे अभी फैक्ट्स पे ध्यान मत देना, फैक्ट्स अभी हम पढ़ते चलेंगे। जैसे आपने मिनिमम लेवल सेट कर दिया कि सौ रुपए, जो सौ रुपए नहीं कमा रहा है दिन के वो क्या हो गया, वो गरीब हो गया। जो सौ रुपए कमा रहा है वो क्या हो गया, वो हो गया अमीर, या फिर वो कह सकते हैं अमीर तो नहीं हो लेकिन वो Poverty से ऊपर हो गया। तो अब आपने क्या कर दिया है कि Poverty लाइन के नाम पे आपने इनकम और कंजम्पशन के बेसिस पर एक मिनिमम लेवल सेट कर दिया है, उससे ऊपर सारे अबव Poverty लाइन, उससे नीचे सारे बिलो Poverty लाइन। क्लियर है, ये कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए। अब अगली चीज क्या है, Poverty लाइन में vary with time and place. बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है ये। Poverty लाइन वेरी कैसे करती है, देखो तो वेरी करने का सीधा सा सीधा सा संदर्भ क्या है यहाँ पे कि ये यूएसए है, ये इंडिया है मान लो, ठीक है। अब यूएसए की इकोनॉमी बहुत बड़ी है, वहां के लोगों का स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी इंडिया के लोगों से ऊपर है, ठीक है। तो अब वहां पे क्या होगा, वहां पे कार होना एक क्या हो गई, बेसिक नेसेसिटी हो गई है। अब हमारी कंट्री में देखें तो हमारी कंट्री में ऐसे भी लोग हैं जिनके पास कार नहीं, लेकिन वो वेल ऑफ है, उनका खाने पीने का तरीका अच्छा है, वो जितनी भी परेशानी हमने रामशरण और लाखा सिंह की कहानी में पढ़ी वो उन परेशानियों से सफर नहीं कर रहे हैं, भले उनके पास कार ना हो। लेकिन यूएसए का स्टैंडर्ड क्या सेट हो गया कि जिसके पास में कार नहीं है, ठीक है, ये डोनाल्ड ट्रंप नहीं है, आप सोचने लगे डोनाल्ड ट्रंप बना दिया, ठीक है, तो यूएसए में क्या है, जिसके पास कार नहीं है उसे क्या कंसीडर किया जाएगा, गरीब कंसीडर किया जाएगा। तो ये यहां की Poverty लाइन क्या हो गई है, Poverty लाइन में vary with time and space. तो यहां की Poverty लाइन क्या हो गई है, स्पेस के हिसाब से, प्लेस के हिसाब से वेरी कर रही है। इंडिया में कार हो या ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन यूएस में कार नहीं तो आप गरीब हो। टाइम जैसे, तो आज से सौ साल पहले अगर कोई एक हजार रुपए कमा रहा है एक महीने के, तो वो बहुत बड़ा आदमी है भैया, ठीक है, आज से एक सौ साल पहले, ठीक है। लेकिन आज एक हजार रुपए कमा रहा है कोई अगर महीने के, तो ऐसा लगता है कि महीने के सिर्फ एक हजार रुपए कमा रहा है। आया ना समझ में? तो देखा आया समझ में, टाइम के साथ में क्या करती है, टाइम और प्लेस के साथ में Poverty लाइन वेरी करती है। तो अब दिखती बात है कि आप यहाँ पे जो इनकम और कंजम्पशन लेवल की बात करें तो वो फिक्स नहीं है, वो समय के साथ में बदलती रहेगी। आज Poverty लाइन कुछ और है, कल कुछ और होगी, परसों कुछ और होगी, और पहले कुछ और थी, ठीक है। तो वो चीज हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। I hope ये कंसेप्ट समझ में आया आपको कि कैसे Poverty लाइन वेरी करती है। देखो, मैं आपको हर टॉपिक वाइज वीडियो लेक्चर में यही बताने की कोशिश करता हूं कि कितना ही अंदर से टीचर क्वेश्चन कहीं से भी पूछ ले। अब जब आप हर कंसेप्ट को बहुत अच्छी तरह से पढ़ेंगे तो पूछ लो जहां से पूछते बने, ठीक है, हमने भी तैयारी पूरी करके आए, वैसी कहानी होना चाहिए आपके साथ में, ठीक है, कॉन्फिडेंस उस लेवल पे होना चाहिए। क्लियर है, ये हो गया पूरा। अब आगे देखें अगर तो estimation of poverty line in India. अब आ जाते हैं अपने देश, लौट आओ अमेरिका से, ठीक। अब हम यहां पे अगर देखते हैं कि इंडिया में किस तरह से Poverty लाइन को एस्टिमेट किया जाता है, तो इंडिया में देखो, अब minimum level of food requirement हम क्या करते हैं, Poverty, Poverty लाइन सेट करने के लिए जो हमने पढ़ा कि मिनिमम लेवल आप सेट करोगे, हाँ कि मिनिमम लेवल इतना है, इससे नीचे जो रहेंगे वो लोग क्या है, इससे नीचे सारे गरीब, इससे नीचे सारे ऊपर। तो वो मिनिमम लेवल आप किन चीजों के बेसिस पे सेट करोगे? आपने बोल दिया, ऐसा हवा में नहीं बोलोगे कि सौ रुपए, आप कुछ ना कुछ सोचोगे ना Poverty लाइन सेट करने से पहले। तो वो यहाँ पे क्या सोचते हैं हम, देखो हम देखते हैं लेवल ऑफ फूड रिक्वायरमेंट्स, क्या आपको कितना खाना चाहिए, कितना खाना लगेगा, ठीक है, clothing, footwear, fuel, light, educational and medical requirements etcetera are determined for subsistence. मतलब देखो, जीने के लिए खाना, कपड़े, ठीक है, कपड़े और ये चप्पल भी पहनना पड़ेगी, फुटवेयर, ठीक, फ्यूल, लाइट, ये सारी चीजें भी लगेगी आपको घर में रोशनी, खाना बनाने के लिए एनर्जी, ये सारी चीजें। उसके बाद में एजुकेशन और हेल्थ। अब मैंने आपको बताया कि ह्यूमन डेवलपमेंट जो है तो सिर्फ पेट भरने से नहीं हो जाएगा, आपको क्या proper education, skills, medical facilities, इन सारी चीजों पर ध्यान देना होगा। तो आप ये जो बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं, ठीक है, जो सबसिस्टेंस के लिए जरूरी है, इन सारी चीजों का खर्च देखते हो, ठीक है। This physical quantities are multiplied by their price in rupees. तो अब आपने देख लिया कि आपको खाने के लिए इतनी कैलोरी चाहिए, जैसे 2400 कैलोरीज चाहिए रहेगी आपको खाने के लिए, कहां पे, रूरल एरियाज में। तो 2400 कैलोरीज कितने रुपए में खरीद सकते हो आप, ठीक है। तो these physical quantities जो है, तो ये जो फिजिकली चीजें हैं, कपड़े हैं, तो कपड़ा इतने में मिल जाता है अमूमन। आप लेने जाओगे तो एक लाख रुपए के भी मिलेंगे कपड़े, और लेने जाओगे तो आप पांच सौ रुपए में भी खरीद सकते हो कपड़े, आया ना समझ में। तो आप क्या करते हो, इन फिजिकल क्वांटिटीज का कॉस्ट जो है, तो उनकी प्राइस को रुपीस में क्या करते हो, मल्टीप्लाई कर देते हो। फिर आपके पास में एक डेटा आ जाएगा, कुछ अमाउंट आ जाएगा ना, और उस अमाउंट को आप क्या बना देते हो, poverty लाइन बना देते हो। उस अमाउंट को आप poverty लाइन की तरह सेट कर देते हो, आया ना समझ में। तो वो सिंपल सा फिनोमेना, वो सिंपल सा कंसेप्ट है ये, ठीक है। अब present formula for food requirement while estimating the poverty line is based on the desired caloric requirements, ठीक है। तो कैलोरी रिक्वायरमेंट मतलब क्या होती है कि जैसे फूड रिक्वायरमेंट जो है, तो आप कैलोरी के बेसिस पे poverty लाइन को क्या करते हो, एस्टिमेट करते हो। ध्यान रखना, आप देखो poverty लाइन जो है, तो आपको what is poverty line, ये हो गया, it may vary from time and place, ठीक। अब इंडिया में एस्टिमेशन कैसे किया जाता है, तो हम क्या कर रहे हैं, जो बेसिक सब्सिस्टेंस की कमोडिटीज रहती हैं जैसे ये सारी, तो उनकी प्राइस को मल्टीप्लाई करते हैं और उससे हमें क्या जो अमाउंट मिलेगा, it is being set as the poverty line. अब हम क्या करते हैं कि poverty लाइन को कैलोरी रिक्वायरमेंट के हिसाब से देखते हैं, the present formula for food requirement. Food requirement में मतलब कि आप जब poverty लाइन सेट करने से पहले फूड रिक्वायरमेंट भी देखते हो किसको कितना खाना लगेगा। तो खाना आप ऐसा नहीं है कि देखो खाने में क्या है कि आप सस्ती चीजें खा लो, महंगी चीजें खा लो, तो आप प्राइस से नहीं करोगे कैलकुलेट। यहाँ पे आप वो खाना आपको एनर्जी कितनी दे रहा है, कैलोरी कितनी दे रहा है, तो कैलोरी के बेसिस पे आप क्या करते हो, आ, आपकी फूड रिक्वायरमेंट की बेंचमार्क को सेट करते हो। तो कैलोरी कितनी लगती है, 2400 calories per person, per person per day in rural areas, और 2100, uh, 2100 कैलोरीज, ठीक है, 2100 calories per person per day in urban area. अब यहां पे एक सवाल आपके मन में आया होगा कि रूरल एरियाज में आपने कैलोरीज ज्यादा क्यों रखी और अर्बन एरियाज में कैलोरीज आपने कम क्यों रखी। देखो तो रूरल एरियाज में कैलोरी रिक्वायरमेंट ज्यादा इसलिए रखी क्योंकि रूरल, रूरल एरिया में क्या होता है, इंसान को कड़ी मेहनत करना पड़ती है, खेतीबाड़ी से जुड़ा हुआ आदमी रहता है यहाँ पे, तो उसे ज्यादा खाना खाना पड़ेगा ताकि वो अपने शरीर से जितना काम कर रहा है उतना उसको मिले भी, उतना उसका शरीर को क्या मतलब उतना शरीर उतना कंज्यूम भी करे। और वहीं पे अर्बन एरियाज में उतना हार्ड वर्क नहीं होता है, ठीक है, रिलेटिवली हार्ड वर्क तो होता है, रिलेटिवली अर्बन एरियाज में रूरल एरियाज के बराबर का संघर्ष नहीं होता है। तो इसके चलते यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कैलोरिक रिक्वायरमेंट क्या कर दी है, कम कर दी है। आगे समझ में? तो ये जो फूड रिक्वायरमेंट हम poverty एस्टिमेशन, poverty लाइन के एस्टिमेशन में जोड़ते हैं, तो फूड रिक्वायरमेंट के लिए क्या फॉर्मूला आजमाते हो आप, कैलोरी रिक्वायरमेंट, और कितनी कितनी कैलोरी ये ध्यान रखना है। ये वन मार्क्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। देखो ये जो पूरा चैप्टर टॉपिक है poverty लाइन, तो उसमें ये कुछ डेटास जो मैं बताते जा रहा हूं आपको, इन सारे डेटास को क्या करते जाना है आपको, बहुत अच्छी तरह से याद रखना है। आगे क्या है आप देखो, अब अगर मॉनेटरी बेनिफिट उसकी बात की जाए कि हमने जितना भी जो भी क्राइटेरिया देखा, कैलोरी, फिर ये जो बेसिक सबसिस्टेंस के लिए जो जितने भी रिक्वायरमेंट्स हैं, इन सारी चीजों को अगर आप मॉनेटरी एक्सपेंडिचर पे देखोगे, मॉनेटरी एक्सपेंडिचर मतलब कि पैसे के टर्म्स में कितना होगा, Poverty लाइन तो आप कैलोरी से नहीं पैसे से सेट करोगे ना, तो monetary expenditure per capita needed for buying this calorie requirement are, ठीक है, 2011-12 के हिसाब से पढ़ रहे हैं, ठीक है। अब जैसे 21 में क्या होगा, नए डेटा आ जाएंगे। तो अभी क्या है कि एक्सपेंडिचर के लिए क्या होता है, जो 2011-12 के हिसाब से अगर इसे मॉनेटरी वैल्यू में देखा जाए इतनी कैलोरी रिक्वायरमेंट के लिए, तो मॉनेटरी वैल्यू क्या होगी, the poverty line of person was fixed at 816 per month, ठीक है, फॉर रूरल एरिया। अभी डाउट आया आपके मन में बताएंगे, उसको क्लियर करेंगे, ठीक है। तो रूरल एरियाज में इंसान को 816 रुपए पर मंथ चाहिए, जो कि मुझे पता है आप सोचोगे बस इतना था, इतने में क्या होता है पर मंथ में, तो एक दिन का हो सकता है, लेकिन ये 2011-12 का डेटा है, ठीक है। और उसी के साथ साथ में thousand rupees for urban areas. तो अब आपके मन में क्वेश्चन ये आया होगा, एक तो आप बोल रहे हो कि रूरल एरियाज में कैलोरी ज्यादा, आप ज्यादा कैलोरी खाएगा तो दिखती बात है ज्यादा पैसे लगना चाहिए, लेकिन पैसे तो आप अर्बन एरिया में ज्यादा लगा रहे हो, ठीक है, और जहां पे कैलोरी कम है। तो देखो ये जो डिस्पैरिटी है, ये जो कंफ्यूजन दिख रहा है ना आपको, उसका कारण क्या है कि रूरल एरियाज में खाना सस्ता मिल जाता है, इसलिए यहाँ पे जो 2400 कैलोरिक रिक्वायरमेंट्स हैं वो सिर्फ 816 रुपए में मिल जाएगी, और अर्बन एरिया में वो खाना महंगा मिलता है, इस कारण से 1000 रुपए में, जैसे दूध के पैकेट पे ही देख लो आप, ठीक है, सिंपल सी चीज है। ये हो गया। तो ये हमने क्या कर दिया, मॉनेटरी देखा जाए तो monetary expenditure per capita needed, ठीक है, ये हो गया। अब इसी के साथ साथ कुछ, ये तो पर डे पर मंथ का हो गया, ठीक है। अब अगर आप फैमिली की बात करो कि एक फैमिली को अगर चलाना है तो हम सपोज कर लेते हैं कि एक फैमिली 5 लोगों की होगी, ठीक है, तो फैमिली को कितना लगेगा, एक फैमिली जो 5 लोगों की होगी तो रूरल एरियाज में, ठीक है, जिनकी 4080 रुपए पर मंथ से कम सैलरी है वो Poverty लाइन से नीचे आएंगे। डेटा सारा ध्यान रखते चलना है, ये एक डेटा ये हो गया, ठीक है, एक डेटा ये हो गया, ठीक, ये हो गया पर पर्सन का, पर कैपिटा का। अब अगर फैमिली वाइज देखा जाए तो रूरल एरियाज में 5 लोगों की जो फैमिली होगी तो उनको 4080 रुपए, ठीक है, 4080 रुपीज पर मंथ होना चाहिए। अगर इससे कम है तो Poverty लाइन में आ गए, ठीक है। और उसके साथ साथ में similar family in urban area would, और यही फैमिली अगर शहर में आकर रह रही हो तो इसे कम से कम मिनिमम 5000 रुपीज पर मंथ चाहिए रहेगा। 5000 रुपीज से कम है तो वो क्या है, बिलो Poverty लाइन रहेगी। क्लियर है? ये डेटा ध्यान रखना है, पूरा डेटा फिर से 4 बार बोल दिया मैंने इसी वीडियो लेक्चर में। Clear? Poverty line is estimated periodically normally every 5 years by conducting sample surveys. अब ये Poverty लाइन जो है तो इस Poverty लाइन को क्या है, वही मैंने आपको बताया कि टाइम और स्पेस के साथ में क्या होती रहती है, चेंज होती रहती है। तो टाइम स्पेस के साथ में से अपग्रेड करना पड़ता है कि हाँ अब क्या है, महंगाई बढ़ गई तो इत, इतने से इतना बढ़ाया जाए, ये सारी चीजें हैं। और इससे क्या किया जाता है, पीरियोडिकली नॉर्मली हर पांच साल में अपग्रेड किया जाता है। ये भी देखा जाता है कि अब हर पांच साल में ऐसा भी हो सकता है किसी इंसान ने मेहनत, कड़ी मेहनत करी, उसने क्या अच्छी जॉब पाली तो वो Poverty लाइन से ऊपर हो जाए। तो हमें हमें ये भी ये भी पता रहना चाहिए कि हमारी कितनी परसेंट पॉपुलेशन Poverty से नीचे है, कितनी ऊपर है। तो ये अपग्रेडेशन चलता रहता है इसमें। अब ये जो पूरा डेटा कलेक्ट करना, कौन अमीर कौन गरीब, कौन कितना खा रहा है कितना कमा रहा है, ये सारी चीजें, तो आपको ऐसा लगता है कि लोग खुद आके बताएंगे? नहीं, इसके लिए एक स्पेसिफिक बॉडी है जो ये काम संभालती है। The whole surveys, ठीक है, जितने भी सर्वे हो रहे, डेटा कलेक्शन, ये सारी चीजें जो है it is being carried out by NSSO, ठीक है, national sample survey organisation. NSSO के द्वारा ये सारी चीजों को क्या किया जाता है, संभाला जाता है, किया जाता है। I hope concept clear है, ठीक है। World Bank was a uniform standard, हाँ, वर्ल्ड बैंक यूज, वॉज नहीं आएगा, यूज आएगा, ठीक है, स्लाइड बनाने वाले तो यूज, तो World Bank use a uniform standard, ठीक है, फॉर the Poverty line. अब देखो यहां पे समझना है आपको, मैंने आपको बताया कि यूएस में और इंडिया में अलग अलग Poverty लाइन होगी, it varies from place to place. लेकिन वर्ल्ड बैंक क्या करता है कि यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड चला रहा है। मतलब वर्ल्ड बैंक ने बोल दिया है पूरे वर्ल्ड में एक लाइन खींच दी है, क्या कि डॉलर 1.90, ठीक है, पर पर्सन पर डे, इससे कम जो कमा रहा है वो क्या हो गए, गरीब हो गए, समझना, डॉलर 1.90 ये यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड रख दिया, इससे कम जो कमा रहा है वो गरीब होगा, इससे ऊपर सारे सारे क्या हो जाएंगे, अमीर हो जाएंगे। तो ये सिंपल सी चीज है, आपको उसका ध्यान रखना है कि वर्ल्ड बैंक ने यूनिफॉर्म क्यों रखा है। देखो कारण है इसके पीछे भी, वर्ल्ड बैंक ने यूनिफॉर्म इसलिए रखा है ताकि वर्ल्ड वर्ल्ड बैंक जो है तो क्या कर सके, पूरे वर्ल्ड को कंपेयर कर सके कि पूरे वर्ल्ड में इस क्राइटेरिया से नीचे क्या हो जाएंगे, लीस्ट डेवलप्ड या फिर कह सकते हैं बिलो Poverty लाइन आ गए सारे नेशंस या फिर जो पॉपुलेशन है, और इस क्राइटेरिया से ऊपर जो रहेंगे तो सारे अबव Poverty लाइन आ जाएंगे, जो भी सेक्शन ऑफ पॉपुलेशन है या फिर नेशंस है, ठीक है। तो वर्ल्ड बैंक यूनिफॉर्म रखता है, ये डेटा भी ध्यान रखना है आपको। I hope Poverty line का कंसेप्ट क्लियर हुआ है। तो हम पढ़ेंगे Poverty एस्टिमेट्स के बारे में, छोटा सा टॉपिक है लेकिन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। क्या है इस टॉपिक में समझिएगा। देखो हमने Poverty लाइन पढ़ ली है तो हमें समझ में आ गया कि हमारी कंट्री में जो हमने एक बेंचमार्क सेट किया कि इससे ऊपर सारे अबव Poverty लाइन, इससे नीचे सारे बिलो Poverty लाइन, तो इस बेंचमार्क के अकॉर्डिंगली कितने लोग Poverty लाइन से ऊपर है कितने नीचे, हमें यह भी पता होगा। अब हमें यह देखना है कि Poverty कैसी चल रही है, कैसी चल रही है इन द सेंस कि क्या लोग गरीबी में से बाहर निकल रहे हैं, नहीं निकल रहे, हमारी इकोनॉमी कैसे परफॉर्म कर रही है, यही सारी चीजें। तो क्वेश्चन यहां पे जो बन सकता है वो सिंपल सा बन सकता है, comment on the Poverty estimates of our country in recent time period. तो Poverty एस्टिमेट्स में आपसे डायरेक्ट यही पूछा जा सकता है कि आप एक एक कह सकते हैं एक एनालिसिस ड्रॉ करो, कुछ फैक्चुअल डिटेल्स है, अब क्योंकि स्पेसिफिक टॉपिक है तो हम इसको स्पेसिफिक वीडियो लेक्चर में डील करते हैं। ये आप टेबल देखेंगे आपकी बुक में, तो टेबल देखने के बाद में सारी चीजें वैसे ही क्लियर हो जाएगी, ठीक है। टेबल देखने के बाद में सारी चीजें वैसे ही क्लियर हो जाएगी। अब है क्या क्या उसमें, तो देखो यहाँ पे 1993 से 2012 तक का ये टेबल है।
ईयर है ये, ठीक है। अब यहाँ पे Poverty रेशियो बता रहे हैं कि कितने आ, आ, मतलब रेशियो में बताया गया है कि रूरल एरियाज और अर्बन एरियाज में कितने गरीब हैं, कितने लोग गरीबी में जी रहे हैं। और अगली चीज क्या है कि टोटल Poverty क्या है, रूरल, रूरल अर्बन दोनों मिला के क्या रेशियो आता है, आ, कहाँ का, हमारी कंट्री का। अब नंबर ऑफ पुअर तो ये रेशियो में और ये नंबर्स में आ गया। तो नंबर ऑफ पुअर अगर देखें इन मिलियंस, तो रूरल एरियाज में कितने मिलियन लोग क्या है गरीब हैं, अर्बन एरिया में कितने लोग गरीब हैं, वह चीज है, ठीक है। और कंबाइन करके वो कितने टोटल हो रहे हैं। तो सिंपल मैथमेटिक्स है, सिंपल स्टैट्स हैं, इन्हें हम देखते हैं। तो अब there is substantial decline in poverty ratio in India. Poverty ratio in India की अगर बात की जाए, इंडिया मतलब ये टोटल, तो टोटल Poverty रेशियो की अगर बात करोगे आप तो 1993-94 में लगभग लगभग आधी जनता हमारी, ठीक है, हाफ ऑफ our population, 45% बता रहे हैं ना ये, तो 45% जो रेशियो था वो क्या था, उस रेशियो के हिसाब से 45% of our population was below poverty line, ठीक है। अब लेकिन क्या होता है यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, स्टडी डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, decline in poverty ratio in India. कैसे डिक्लाइन देखने को मिल रहा है, तो फ्रॉम अबाउट 45% जो था कब, 1993 में, तो 1993-1994 के टाइम पीरियड में 45% of our population was below poverty line, तो वो 37 आ जाती है कब, 2004-5 में, 9-10 में 30% पे आ जाती है और 2011-12 में 22% पे आ जाती है। और ये उम्मीद की जाती है कि इसी तरह से प्रोसेस, मतलब जब हमारे पास में और रिसेंट डेटा आएंगे, अभी के डेटा आएंगे, तो हमारी कंट्री की 20% से भी कम पॉपुलेशन क्या है बिलो Poverty लाइन होगी। मतलब Poverty क्या हो रही है, एक रैपिड पेस से डिक्लाइन हो रही है। तो हमने Poverty को डिक्लाइन होते हुए देखा, ठीक है, बढ़िया, ताली बजाओ इंडियन गवर्नमेंट के लिए, ठीक है, हमारे इकोनॉमिस्ट के लिए कि हाँ Poverty को हम कम कर पा रहे हैं, ठीक। लेकिन अभी लास्ट में बहुत अच्छी चीज बताऊंगा मैं, ध्यान रखना इस शब्द को, ठीक। If the trend continues, people below poverty line में come down to less than 20% in the next few years, ठीक है। तो यही ट्रेंड अगर इसी तरह से चलता रहा तो लोग और Poverty के नीचे आते चले जाएंगे हमारी कंट्री में। और ये अच्छी बात है ना कि कम गरीब रहे, कम गरीब रहे इन the sense क्या है कि आप ऐसे नहीं कि उनको खत्म कर रहे हो, आप गरीबी को खत्म कर रहे हो, क्लियर है। तो Poverty से ऊपर उठा रहे हो लोगों को आप। The number of poor decline, अब देखो ये तो रेशियो देख लिया, अब जब रेशियो कम हुआ है तो दिखती बात है नंबर ऑफ पुअर भी क्या होंगे, डिक्लाइन होंगे। तो नंबर ऑफ पुअर देखें हम तो लगभग लगभग 404 मिलियन, 404 मिलियन बहुत होता है, ठीक है, आप कैलकुलेट कर लेना। तो 404 मिलियन जो है, इतने लोग क्या कर रहे थे 1993-94 में हमारी कंट्री में बिलो Poverty लाइन थे। अब वही नंबर अगर आप देखोगे तो वो कितने पे आ गया, 270 पे। तो हमने काफी हद तक क्या किया है। अब देखो आप बोलोगे कि रेशियो में तो आपने सीधे 45 से 22 पे ले आए हो, लेकिन इन नंबर्स में देखेंगे तो नंबर्स में क्या हो रहा, उतना मतलब ऐसा शेयर नहीं बैठ रहा है ना। तो यहाँ पे इस चीज का ध्यान रखना है कि पॉपुलेशन बड़ी भी तो है, तब 404 मिलियन लोग थे, ठीक है। उसके बाद में 404 मिलियन लोग गरीब थे, तो पॉपुलेशन कितनी होगी, बहुत ज्यादा होगी, उसका इतना शेयर, ठीक है, 45% शेयर। तो जैसे हम देखें तो 800-900 मिलियन कहीं ना कहीं पॉपुलेशन होगी। अब आज कितना है, 270, आज इन the sense 2011-12 में, और यहाँ पे आप पॉपुलेशन देखोगे 270 के कंपैरिजन में तो ये क्या, ये कितना है, ये 270 22% है, तो इसका भी 80% और, ठीक है, इतनी पॉपुलेशन होगी, तो कहीं ना कहीं 1000 मिलियन से ऊपर है। तो 1000 मिलियन पॉपुलेशन में सिर्फ 270, और यहाँ पे लगभग लगभग 900 की पॉपुलेशन, 900 मिलियन की पॉपुलेशन में 404, तो उस सेंस में नंबर ऑफ पुअर डिक्लाइन हुए हैं, ठीक है। अगर आप रेशियो वाइज देखोगे तो नंबर ऑफ पुअर भी डिक्लाइन हुए हैं। तो number of poor decline from 407 million in 2004-5, ठीक है, 2004-5 का लिखा है यहाँ पे, टू 270 मिलियन इन 2011-12, ठीक है, with an average annual decline of 2.2%। हर साल 2.2% हमारी Poverty क्या होते जा रही है, कम होते जा रही है एवरेज डिक्लाइन के साथ में। क्लियर है? तो क्रिस्प डिटेल्स थी, कुछ डेटा था, ये आपको आंसर में क्या है, जैसे आंसर बनाते हैं ना, हम खाना बना लिया फिर मिर्च मसाले लगाते हैं थोड़ा सा, तो मिर्च मसाले लगाने के लिए आंसर है कि Poverty का सिनेरियो क्या है हमारी कंट्री में। So this is the scenario of poverty. So this was all about this topic poverty estimates. ये था Poverty एस्टिमेट्स में। वल्नरेबल ग्रुप्स के बारे में पढ़ने वाले हैं। वल्नरेबल ग्रुप्स क्या है, ये एक इंपॉर्टेंट टॉपिक तो है ही है, उसी के साथ साथ में एक इंटरेस्टिंग स्टोरी भी पढ़ेंगे शिवारमन की, जिसके थ्रू आपको कंसेप्ट और बेहतर तरीके से क्लियर होगा। देखिए स्टार्टिंग में मैंने जो आपको टॉपिक बताया था, ठीक है, कौन सा, how poverty is seen by social scientists, तो उसमें हमने देखा था कि Poverty को देखने का नजरिया इनकम कंजम्पशन, सोशल इंडिकेटर्स, वो सारी चीजें हैं ही हैं। उसी के साथ साथ में आप सोशल एक्सक्लूजन और वल्नरेबिलिटी के बेसिस पे भी Poverty को देखते हैं कि socially excluded groups are prone to be poor and those who are vulnerable they are also more prone towards the poverty, ठीक है, ये चीजें देखी थी। अब हमने अब हमने वल्नरेबिलिटी के कंसेप्ट को तो समझा। वल्नरेबिलिटी के कंसेप्ट को समझने के बाद में पहला सवाल यही आता है कि वल्नरेबल होते कौन है, ठीक है। तो अब हम इस वीडियो लेक्चर में वही देखेंगे, who are the various vulnerable groups, ठीक है ना, कौन ऐसे हैं जिनके टुवर्ड्स Poverty का मतलब जैसे कहते हैं ना कि Poverty किसका शिकार पहले करेगी, गरीबी किसको पहले पकड़ेगी, तो who are the vulnerable groups, इस वीडियो लेक्चर में हम उस चीज को पढ़ने वाले हैं। देखिए, the proportion of people below poverty line is also not same for all social groups and economic categories. दो शब्द है यहाँ पे, सोशल ग्रुप्स और इकोनॉमिक कैटेगरीज, दोनों चीजों को ध्यान रखना है। अब देखो क्या होता है, हमारी सोसाइटी जो है बहुत डाइवर्स सोसाइटी है, ठीक है, and we should be proud of that कि हमारे यहाँ डाइवर्स ग्रुप ऑफ पीपल है। अब देखो आपको जीवन एक मिलता है, ठीक है, आप उस एक जीवन में आपको एक रोल दिया है कि आप किसी कह सकते हैं अमीर फैमिली में पैदा हुए और आपने क्या करा है कि वहां पे अपनी लाइफस्टाइल जी है, तो अब आपको अलग-अलग लाइफस्टाइल जीने का मौका नहीं मिलेगा, लेकिन डाइवर्सिटी है तो आप देख तो सकते हो। अगर मान लो सभी का एक, एक जैसा लाइफस्टाइल होता तो हम क्या नया सीखते हैं। तो डाइवर्सिटी बहुत अच्छी चीज है, उससे हमें सीखने को मिलता है। जरूरी नहीं कि आप, जैसे हम कहते हैं गलतियां से, गलतियों से हम सीखते हैं, तो आप गलतियां ही करते रहो जीवन भर, दूसरों की गलती से भी तो आप सीख सकते हो ना। वही चीज रहती है कि हम डाइवर्स ग्रुप जो है तो उन डाइवर्स ग्रुप की लाइफस्टाइल को जी नहीं रहे हैं, लेकिन उन्हें जब हम देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, तो उससे हमें कुछ सीखना चाहिए। ठीक, चलो ये तो हो गया मॉरल। अब आते हैं Economics पे। Economics में क्या है कि सोशल ग्रुप जो है, तो सोशल ग्रुप को हम समझे अगर, तो हमारी सोसाइटी में जैसे शेड्यूल ट्राइब होते हैं, ठीक है, शेड्यूल ट्राइब होते हैं, शेड्यूल कास्ट के लोग होते हैं, ठीक है, जिनकी कास्ट को सो कॉल्ड लोअर कास्ट कहा जाता है लोगों के द्वारा, ठीक है, तो शेड्यूल ट्राइब होते हैं, शेड्यूल कास्ट होते हैं। फिर क्या होता है एवरी, हाँ, फिर जैसे ये तो हमने सोशल ग्रुप देख लिए, सोशल ग्रुप के बाद में इकोनॉमिक कैटेगरीज, तो इकोनॉमिक कैटेगरीज में कुछ हाई इनकम ग्रुप होते हैं, कुछ लो इनकम ग्रुप होते हैं, तो कुछ कैजुअल लेबर फार्म होते हैं। कैजुअल लेबर फार्म मतलब क्या होता है, जो रूरल एरियाज में रह रहे हैं, जैसे रूरल एरियाज में जो कैजुअल लेबर्स होते हैं, जो खेतों में काम करते हैं, जिनकी अपनी जमीन नहीं होती है, तो कुछ रूरल एरियाज में होते हैं, कुछ अर्बन एरियाज में कैजुअल लेबर्स नॉन फार्म। तो नॉन फार्म मतलब जो शहरों में काम कर रहे हैं कैजुअल लेबर की तरह, कभी कुछ काम कर लिया, कभी कंस्ट्रक्शन साइट पे काम करते हुए दिखेंगे आपको, ठीक है, कभी कहीं ठेला धकाते दिखेंगे। तो इस तरह से हमने अलग अलग इकोनॉमिक ग्रुप देख लिए, ठीक है। तो सोशल ग्रुप होते हैं देश में, इकोनॉमिक ग्रुप होते हैं। अब अगर बात की जाए the proportion of people below poverty line, देखो कंट्री में अगर हम देखें तो एवरेज Poverty लाइन हमारी क्या है कंट्री की, ये अगर एवरेज इंडियन Poverty रेशियो आप निकालोगे, आपकी बुक में भी ये ग्राफ जिसको यहां पे क्लियरली विजिबल नहीं है, इस ग्राफ को देखेंगे आप, ठीक है, तो हमारी कंट्री का जो एवरेज इंडियन Poverty रेशियो है वो क्या है, वो है 22%, ठीक है, 22% of our population is living below poverty line, ये कंट्री का एवरेज हो गया। लेकिन अब कंट्री की जो टोटल पॉपुलेशन है तो उसमें से मान लो क्या है कि टोटल पॉपुलेशन का कुछ हिस्सा क्या होगा, शेड्यूल ट्राइब का होगा, ठीक है, कुछ लोग शेड्यूल ट्राइब है, एसटी कैटेगरी को बिलोंग करते हैं, एसटी एसटी सोशल ग्रुप को बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो अब जो शेड्यूल ट्राइब वाले सोशल ग्रुप को बिलोंग करते हैं तो उनका क्या होगा, अब मान लो पूरे शेड्यूल ट्राइब का आप हंड्रेड परसेंट ले लो, ये हंड्रेड परसेंट हो गया शेड्यूल ट्राइब, तो जितने भी शेड्यूल ट्राइब हैं तो उन शेड्यूल ट्राइब्स में से 43% जो शेड्यूल ट्राइब है they are below poverty line. आया समझ में? कंट्री में से सिर्फ 22% लोग हैं और वो 22% लोगों में अगर आप देखोगे जो गरीब हैं तो उन गरीब में 43% कौन है, शेड्यूल ट्राइब है। ऐसे देख लो, या फिर ऐसे नहीं देखो तो ऐसे देखो कि शेड्यूल ट्राइब जो है तो पूरे शेड्यूल ट्राइब में से 43% शेड्यूल ट्राइब ऐसे हैं जो बिलो Poverty लाइन रह रहे हैं, ठीक है। शेड्यूल कास्ट अगर देखोगे तो so so called lower caste जो होती है, तो लोअर कास्ट ग्रुप में से 29% लोग ऐसे हैं, ठीक है। अब ये पूरा जितने भी शेड्यूल कास्ट के लोग हैं तो शेड्यूल कास्ट जिन्हें लोअर कास्ट ग्रुप कहा जाता है, तो उस लोअर कास्ट ग्रुप का 29% जो है पॉपुलेशन का शेयर वो क्या है, बिलो Poverty लाइन रह रहा है। तो अभी आपको यहां देख के क्या समझ में आया, यहां देख के समझ में आया कि जो नेशनल एवरेज है Poverty का, उससे ज्यादा Poverty का देखने को मिलता है एवरेज अलग अलग जो मार्जिनलाइज, जो डिप्राइव्ड, जो वल्नरेबल सोशल ग्रुप्स है। मैंने आपको बताया कास्ट सिस्टम के बेसिस पे क्या किया जाता है, लोगों को एक्सक्लूड किया जाता है। अब वल्नरेबिलिटी अगर देखें, मान लो क्या कि कहीं पे लड़ाई हो रही है, ठीक है, अपर कास्ट लोअर कास्ट के बीच में, और लोअर कास्ट की पॉपुलेशन कम है तो लोअर कास्ट क्या रह जाएगी, वल्नरेबल रह जाएगी ना। तो वैसे ये ग्रुप जो है वल्नरेबल है, क्यों? क्योंकि Poverty का अगर आप शेयर देखोगे तो इनके ग्रुप में Poverty ज्यादा है, ठीक है, their contribution in the section of population in their group, ठीक है, belonging to below poverty line is high, ठीक, ये हो गया। अब अगर आप देखो, ये तो आपने सोशल ग्रुप देख लिए, अब आगे क्या हमारे पास इकोनॉमिक कैटेगरीज। इकोनॉमिक कैटेगरीज मतलब इकोनॉमिक बेसिस पे जो अलग अलग ग्रुप्स बने, तो इकोनॉमिक बेसिस पे जो अलग अलग ग्रुप्स बने उसमें कौन कौन है? कैजुअल लेबर, फार्मर्स, ठीक है, जो रूरल एरियाज में खेतों में काम करते हैं वो थर्टी परसेंट लोग ऐसे होते हैं, मतलब ये पूरे जितने भी कैजुअल लेबर्स हैं तो पूरे कैजुअल लेबर्स का थर्टी फोर परसेंट जो शेयर है, प्रपोर्शन है, वो क्या है, वो बिलो Poverty लाइन है। वही कैजुअल लेबर अगर आप नॉन फार्म एक्टिविटीज में देखोगे अर्बन एरियाज में, तो उसमें भी थर्टी फोर परसेंट ऐसे लोग होते हैं। तो यहाँ पे क्या समझ में आया, हमें क्या एनालाइज करना है कि कौन कौन से वल्नरेबल ग्रुप्स हैं who are more prone towards poverty, तो schedule caste, schedule tribes on the basis of social group, ठीक है, on the basis of social classification, these are the two vulnerable group. और वहीं पे अगर आप इकोनॉमिक कैटेगरीज में देखोगे तो जो कैजुअल लेबर्स होते हैं फार्मिंग सेक्टर में भी, नॉन फार्मिंग सेक्टर में भी, मतलब रूरल एरियाज में और अर्बन एरियाज में, तो they are the vulnerable group because the proportion of people living below poverty line in this group are high than the national average. जो नेशनल एवरेज है उस नेशनल एवरेज से ज्यादा लोग हैं। आया ना समझ में? तो यही चीज है, यही कंसेप्ट था सिंपल सा, ठीक। The double disadvantage of being, हाँ अब ये देखो यहां पे ये शब्द इंपॉर्टेंट है, डबल डिसएडवांटेज। अब वल्नरेबल कौन हो जाएगा? वल्नरेबल मतलब जिसको और बहुत ज्यादा चांसेस हैं, जिसके Poverty में धकाए जाने की प्रोबेबिलिटी ज्यादा है। तो यहां पे डबल डिसएडवांटेज की प्रॉब्लम मैं समझाता हूं आपको। A landless casual wage labour, ठीक है, wage labour household in a socially disadvantage social group. शब्द से नहीं डरना है आपको, ये समझ में आएगा। डबल डिसएडवांटेज समझाता हूं मैं आपको। डबल डिसएडवांटेज क्या है कि एक कोई इंसान है लैंडलेस कैजुअल लेबर, ये हो गया। मान लो एक गांव में क्या होता है, गांव में एक लेबर है जो लैंडलेस कैजुअल लेबर है, ठीक है, जिसके पास कुछ काम, खुद का खेत नहीं है, तो जहां जिसके खेतों में काम मिल जाता है वहां काम कर लेता है। अब ये जो लेबर है, ये लेबर क्या होता है, मान लो अगर ये शेड्यूल्ड कास्ट को भी बिलोंग करता है, तो ये एक तो ऊपर से लेबर है तो गरीब, ठीक है, तो वल्नरेबल है, साथ ही साथ ये क्या हो गया, शेड्यूल कास्ट को भी बिलोंग करता है। आया समझ में? तो ये डबल डिसएडवांटेज हो गया, ठीक है। तो यहां पे इसकी वल्नरेबिलिटी और बढ़ जाती है कि वो दो दो ग्रुप्स में एक साथ बिलोंग कर रहा है, ठीक है, और दोनों ग्रुप्स की अगर कंडीशन देखो तो क्या है, वल्नरेबल है। तो उस सेंस में क्या हो जाएगा, उस सेंस में सिंपल सी चीज है, ये समझाया गया कि आ, ऐसी जो सिचुएशन रहेगी तो वहां पे such groups are facing double disadvantages, ठीक है, ऐसे ग्रुप जो होंगे वो डबल डिसएडवांटेज को फेस करेंगे ऑफ शेड्यूल कास्ट और दी शेड्यूल ट्राइब। आया समझ में? अब यही मतलब शेड्यूल कास्ट को भी बिलोंग कर सकते हैं, शेड्यूल ट्राइब को भी, और उसी के साथ साथ में लैंडलेस कैजुअल लेबर है तो ज्यादा प्रॉब्लम होगी क्रिएट यहाँ पे। Clear of population highlight the seriousness of the problem. और यही चीज क्या बताती है, ये बताती है कि Poverty जो है वो वल्नरेबल ग्रुप्स के बीच में कितनी ज्यादा सीरियस हो जाती है, ठीक है। तो Poverty वल्नरेबल ग्रुप्स के बीच में कितनी ज्यादा सीरियस होती है वो बताया मैंने आपको। फिर क्या है, inequality of income within a family. अब देखो ये वल्नरेबिलिटी ऐसा नहीं है कि सिर्फ सोशल ग्रुप्स में ही देखने को मिलेगी या फिर इकोनॉमिक कैटेगरीज में ही देखने को मिलेगी, ये वल्नरेबिलिटी आपको फैमिली एज एन इंस्टीट्यूशन के अंदर भी देखने को मिलेगी। जैसे एक परिवार है तो एक परिवार में पूरा परिवार गरीब है, मान लो पूरा परिवार कैजुअल फार्म लेबरर्स का है, ठीक है, कैजुअल फार्म लेबरर्स, ऊपर से वो शेड्यूल कास्ट को भी बिलोंग करते हैं, तो यहाँ पे तो बहुत ज्यादा वल्नरेबल हो गए। अब इस पूरे परिवार में और ज्यादा वल्नरेबल कौन होगा, तो जैसे जो वुमेन हो गई, तो इस परिवार की वुमेन और ज्यादा वल्नरेबल होगी, फीमेल और ज्यादा वल्नरेबल होगी। अब आपको, मुझे पता है थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए हो आप, इस चीज को हम स्टोरी से समझेंगे, कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इन्हें ही पुअरेस्ट ऑफ the poor कहा जाता है, जैसे women, elderly people, female infants, ये सारे लोग। कैसे, तो ये देखो, अब आपकी बुक में भी ये स्टोरी है, स्टोरी ऑफ शिवा रमन, ठीक। पहले स्टोरी पढ़ेंगे फिर एक बार वापस से टॉपिक को समझेंगे। तो ये स्टोरी आप सभी लोग रीड करेंगे। देखो मुझे एकदम डिटेल नहीं बताऊंगा मैं आपको स्टोरी की, क्योंकि आप वो खुद पढ़ सकते हो, बाकी एक आउटलाइन बताता हूं। ये शिवा रमन है, ठीक। शिवा रमन क्या करते हैं, लैंडलेस कैजुअल लेबर है, ठीक, और ये फार्म लेबर की तरह काम करते हैं, किसके यहाँ, बड़े फार्मर्स के यहाँ। अब साथ ही साथ ये किस कास्ट को बिलोंग करते हैं, तो ये शेड्यूल कास्ट को, मतलब कॉबलर जो होते हैं, ठीक है, जो जूते बनाते हैं, उस कास्ट को ही बिलोंग करते हैं। तो ये क्या हो गया, एक तो कास्ट ग्रुप के कारण जो हमने सोशल ग्रुप्स देखे उसमें वल्नरेबल हो गए, ठीक है, शेड्यूल कास्ट को बिलोंग करते हैं, साथ ही साथ क्या इनके पास जमीन नहीं है, तो डबल डिसएडवांटेज वाली सिचुएशन हो गई, ठीक। तो पूरी की पूरी फैमिली जो है शिवारमन की वो वल्नरेबल ग्रुप में आ गई, ठीक है। अब साथ ही साथ एनालिसिस भी लेते चलो, तो क्या होता है कि पूरी की पूरी फैमिली तो वल्नरेबल ग्रुप में आ गई है। अब दिक्कत क्या हो रही है, जैसे मैंने आपको Poverty के इंडिकेटर्स बताए थे, फैमिली साइज, तो आठ लोग हैं फैमिली में, ठीक है। एक बूढ़ी माँ है, बूढ़ी विधवा माँ है, ठीक है, जो बीमार रहती बहुत समय तक। अब पैसे की कमी है, तो पैसे की कमी होने के कारण क्या है, वो इलाज नहीं करवा रहे हैं। तो देखो पुअरेस्ट ऑफ the poor जो मैंने टॉपिक बताया कि विद इन अ फैमिली, एक फैमिली तो पूरी वल्नरेबल है ही, अब उस फैमिली में भी कुछ और ज्यादा इनकम इनइक्वालिटी के कारण वल्नरेबल रहेंगे। तो जैसे एल्डरली पीपल, महिला हो गई ज्यादा वल्नरेबल, ठीक है। अब उसके बाद में कौन कौन है और फैमिली में, तो एक 25 साल की क्या है, एक 25 साल की अनमेरिड सिस्टर भी है, किसकी, शिवारमन की, जो कि उनके साथ ही रह रही है, अभी शादी नहीं हुई है, तो शिवारमन की सिस्टर भी क्या करती है, शिवारमन के साथ ही रहती है, ठीक। अब ये हो गया। उसके बाद में क्या अगली चीज कि शिवारमन जो है, तो शिवारमन के चार बच्चे हैं, एक दो तीन चार बच्चे हैं। अब चार बच्चे में से तीन क्या है, तीन महिलाएं हैं, मतलब तीन फीमेल हैं, महिलाएं नहीं कहेंगे, तीन फीमेल है और एक मेल है। अब क्या है, एक साल से सोलह साल तक का ग्रुप है पूरा ये बच्चों का। एक साल का मतलब ये लड़का है, बाकी फिर ये उस बीच में आकर सोलह साल की बड़ी लड़की है, ठीक है। अब आप अगर देखोगे यहाँ पे तो तीन लड़की है, एक लड़का है। अब ये बच्चे भी देखो फैमिली साइज उसने क्यों बढ़ाया, क्योंकि उसकी एक्सपेक्टेशंस होगी कि लड़का पैदा हो जाए तो मैं क्या करूंगा कि लड़का कल को ऐसा तो है कि कमा के देगा। ये सोसाइटल माइंडसेट बता रहा हूं मैं आपको, चैप्टर से बाहर जाके बता रहा हूं, लेकिन समझना इस चीज को। तो ये भी Poverty का एक कारण बढ़ गया, क्या कि सोशल एक्सपेक्टेशन की नहीं लड़की काम की नहीं लड़का काम का है, तो वो भी Poverty का कारण बन जाता है। क्यों चार बच्चे पैदा किए, ठीक है। एक बच्चे में अगर तुम जैसे कि हाँ एक ही लड़की रहती तो शायद उतना ओवरलोड नहीं बनता, इकोनॉमिक ओवरलोड, ठीक है।
ये आया समझ में? तो एक ये माइंडसेट मैंने आपको बताया। फिर अगली चीज अगर देखें तो अब क्या होता है कि काम करने वाला अकेला इंसान कौन? शिवारमन, ठीक है। काम करने वाला अकेला इंसान शिवारमन, और शिवारमन ने अपनी तीनों बेटियों को क्या है स्कूल नहीं पहुंचाया। क्यों नहीं पहुंचाया? अच्छा, जो शिवारमन की वाइफ है, ठीक है, नाम कुछ देख लेना, शशिकला है शायद। तो शिवारमन की वाइफ भी क्या करती है, मदद करवाती है काम करने में। अब शिवारमन को क्या होता है, एक सौ साठ रुपए मिलते हैं एक दिन के काम करने के। अब ये काम ऐसा नहीं कि साल भर चलता रहेगा काम, छह महीने काम रहता है, छह महीने फ्री। तो शिवारमन शहर जाके कुछ कुछ छोटा मोटा काम करता है, और वही काम शिवारमन की वाइफ भी करती है फार्म फील्ड्स पे, ठीक है। तो शिवारमन की वाइफ को सौ रुपए दिया जाता है। अब इसे ह्यूमन कैपिटल वाला चैप्टर जो हमने पढ़ा था, पीपल एज रिसोर्स वाला, तो उसमें उससे जोड़ो। हमने देखा था ना women are being paid, women are being under paid, तो ये अंडर पेड सिचुएशन दिखा रहा है कि किस तरह से उसी काम के लिए शिवारमन को एक सौ साठ और महिलाओं को, शिवारमन की वाइफ को सौ रुपए दिए जा रहे हैं, ठीक है। ये हो गया। अब उसके बाद में क्या है कि तीनों बेटियों को स्कूल नहीं पहुंचाया शिवारमन ने। क्यों नहीं पहुंचाया? माइंडसेट समझना। उसका ये मानना है कि लड़कियां कहां जाएगी, लड़कियों को तो शादी करके जाना पड़ेगा अपने ससुराल में, ठीक है, लेकिन लड़का जो है, लड़के को पढ़ाऊंगा मैं क्यों, क्योंकि लड़का कल को मेरा बुढ़ापे में सहारा बनेगा। अब ये यहाँ पे गलती कर दी, ठीक है, तो हमें अब उसने गलती करी सही करा वो अलग चीज है, बाकी हमें समझना क्या है। तो पुअरेस्ट ऑफ the poor जो हम पढ़ रहे थे यहाँ पे, क्या पुअरेस्ट ऑफ the poor में हम जो पढ़ रहे थे कि women, elderly people, female infants, ये लोगों को inequality of income within a family, तो वल्नरेबल फैमिली तो है ही है, पूरी फैमिली वल्नरेबल है, लेकिन इन्हें क्या है, जो फीमेल इन्फेंट है, विमेन है, इन्हें और ज्यादा सहन करना पड़ता है। क्यों? क्योंकि माइंडसेट का पूरा खेल है, ठीक है। तो एल्डरली पीपल और विमेन और वल्नरेबल भी, और भी वल्नरेबल है किस कैटेगरी में, जैसे मैं बताता हूं। अब क्या होता है, खाना उतना अच्छा ऐसा नहीं है कि छप्पन भोग लग रहे हैं यहाँ पे, तो खाने की कमी होती है। शिवारमन कभी कभार दूध लेके आता है, ठीक है। अब देखो, एक अच्छा न्यूट्रिशन तो सभी को मिलना चाहिए, लड़का हो लड़की कोई भी हो, अच्छा न्यूट्रिशन होना चाहिए। अब जो दूध लेके आता है तो दूध अधिकतर किसके लिए कभी कभार जो आता है तो सिर्फ किसके लिए आता है, अपने लड़के के लिए। वो अगर स्कूल पहुंचाने की भी प्लानिंग कर रहा है तो सिर्फ लड़के को पहुंचाएगा। आया समझ? तो इस सेंस में बताया गया है। ये स्टोरी बहुत अच्छी है, आपको बताती है कि पुअरेस्ट ऑफ the poor कौन है और कैसे बनते हैं। I hope यहां तक सारे कंसेप्ट क्लियर हैं, ये भी क्लियर हुए हैं कि कैसे अलग-अलग सोशल ग्रुप्स और इकोनॉमिक कैटेगरीज के हिसाब से हमारी कंट्री में कौन वल्नरेबल ग्रुप है, और उन वल्नरेबल ग्रुप में कुछ ऐसे भी होते हैं जो फैमिली के अंदर भी वल्नरेबल होते हैं, ठीक है, वल्नरेबल फैमिलीज में भी वल्नरेबल होते हैं, and they are known as poorest of the poor, ठीक है, और जिनके टुवर्ड्स वल्नरेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है। क्लियर यहां तक हम पढ़ेंगे इंटर स्टेट डिस्पैरिटीज, ठीक है। पहला सवाल, डिस्पैरिटीज क्या होता है? देखिए डिस्पैरिटीज सिंपल सी चीज है, असमानताएं। असमानताएं कैसे, एक अच्छा एग्जांपल देते हैं। क्या कि मान लीजिए आपके फ्रेंड के मार्क्स ज्यादा आ गए, आपके मार्क्स कम हैं, ये क्या हो गया, डिस्पैरिटी हो गई, आप दोनों के बीच में असमानता है। बुरा लगा, चलो आपके मार्क्स ज्यादा आ गए, आपके फ्रेंड के मार्क्स कम आ गए, ठीक है, खुश हो गए अब तो बहुत ज्यादा। तो ये जो असमानता है ना, किसी के पास ज्यादा किसी के पास कम, वो होती है डिस्पैरिटी। अब हम क्या करेंगे, हम पढ़ेंगे इंटर स्टेट डिस्पैरिटी।
अब इंटर स्टेट डिस्पैरिटी क्या, मार्क्स तो पढ़ेंगे नहीं हम स्टेट के अलग अलग, क्या पढ़ रहे हैं हम लोग, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं poverty as a challenge. तो poverty as a challenge में हम ये देखेंगे कि अलग अलग स्टेट्स के बीच में कैसे डिस्पैरिटी है poverty के टर्म्स में। नहीं आया समझ में? देखो हमारी कंट्री में हमने देखा क्या poverty है, 22% या फिर टू बी मोर प्रिसाइज 21.9। ये हमारी कंट्री का नेशनल एवरेज है कि हाँ इतनी हमारी कंट्री में इतने जो लोग हैं, 21% हमारी पॉपुलेशन जो है वो क्या है, बिलो poverty लाइन है। लेकिन अब ऐसा इसका मतलब ये नहीं कि हर स्टेट में सिर्फ 21-22% लोग ही क्या है, बिलो poverty लाइन है। क्यों? क्योंकि आप देखोगे कि कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहां पे poverty 21.9 से ऊपर है और कुछ स्टेट्स ऐसे भी हैं जहां पे poverty 21.9% से कम है काफी। तो अब हमें यही देखना है कि स्टेट्स के बीच में क्या है, डिस्पैरिटी है, कौन कौन से स्टेट्स के बीच में डिस्पैरिटी और क्यों है, उस चीज को हम इस Video लेक्चर में बहुत अच्छी तरह से पढ़ने वाले हैं। तो the proportion of poor people is not same in every state. आया समझ में कि किस स्टेट में कितने गरीब हैं, it is not same in every state. Her state में सेम नहीं है वो, कुछ स्टेट्स में ज्यादा है, कुछ स्टेट्स में कम है। तो the proportion of poor is not same in every state and the success rate of reducing poverty varies from state to state. Same नहीं है, उसी के साथ साथ में जो सक्सेस रेट है, सक्सेस रेट किस चीज का, poverty को रिड्यूस करने का, वो भी वेरी करता है कहां, स्टेट टू स्टेट। जैसे हम देखेंगे कि कुछ स्टेट्स ने बहुत स्पीड से poverty को कम किया अपने अपने एरियाज में, अपने स्टेट में, और कुछ स्टेट्स नहीं कर पाए। तो अब हम क्या करने वाले हैं, ये देखने वाले हैं कि कौन-कौन से स्टेट्स ऐसे हैं जिनका सक्सेस रेट अच्छा है, क्यों है वो भी देखेंगे, और साथ-साथ में ये भी देखेंगे कौन-कौन से स्टेट्स सही परफॉर्म नहीं कर पाए हैं poverty रिड्यूस करने में, और कारण समझेंगे। देखो तो यहां पे अगर देखें हम तो स्टेट्स लाइक, ध्यान रखना ये states, states like Madhya Pradesh, Assam, Uttar Pradesh, Bihar, Odisha had high poverty level in India. अब अगर देखें हम यहाँ पे तो मध्य प्रदेश, असम, उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, ये देखो ठीक है, बिहार, उड़ीसा, आसाम, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, तो these are the states. ये सारे स्टेट्स ऐसे हैं जिनका लगभग लगभग 30% से ऊपर जो पॉपुलेशन शेयर है वो बिलो poverty लाइन जी रहा है, ठीक है। तो यहां पे क्या है, poverty हाई है रिलेटिवली, नेशनल एवरेज से ऊपर है, 21.29 मतलब 22% जो है, तो 22% हमारा नेशनल एवरेज है, और ये ऐसे स्टेट है जहां पे poverty क्या है, ज्यादा है, ठीक है, नेशनल एवरेज से ज्यादा है, तो यहाँ पे पॉपुलेशन जो है वो ज्यादा। अब हाँ, कारण बताएं अगर आपको कि क्या कारण हो सकता है कि यहाँ पे पॉपुलेशन, यहाँ पे पुअर का जो प्रोपोर्शन है वो ज्यादा है, तो कारण यहाँ पे सिंपल सी चीज वो है कि देखो पहली बात तो क्या है कि low level of development in terms of infrastructure, उतना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप नहीं हुआ। शेड्यूल ट्राइब, जो अभी हमने पिछले Video में वल्नरेबल ग्रुप्स पढ़ा था, तो वल्नरेबल ग्रुप्स जो हैं तो यहाँ पे वल्नरेबल ग्रुप्स का प्रपोर्शन ज्यादा है। अब हमने देखा कि वल्नरेबल ग्रुप में भी लोग गरीब ज्यादा हैं, तो अब जब वह प्रपोर्शन के लोग ज्यादा रहेंगे, मध्य प्रदेश हो गया, ठीक है, उड़ीसा हो गया, ये जो स्टेट्स हैं, तो यहाँ पे अधिकतर क्या है, ट्राइबल पॉपुलेशन रहती है, शेड्यूल कास्ट। और हमने देखा कि 45% of the schedule tribe is below poverty line, देखा था वल्नरेबल ग्रुप्स में। तो जो लोग रह रहे हैं वो भी क्या है, वल्नरेबल ग्रुप को बिलोंग करते हैं, तो Poverty ज्यादा है ही। साथ में पॉपुलेशन एक अगला कारण हो गया कि इन स्टेट्स में these states are highly populated, Bihar, Uttar Pradesh, यहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा पॉपुलेशन होने के कारण क्या है, Poverty है, ठीक। अब इसमें अगर ये डेटा ध्यान रखना आपको, ये वन मार्क्स में क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Bihar and Odisha continue to be the two poorest state with poverty ratio of 33.7 and 32.6% respectively, ठीक है। तो ये दो स्टेट जो हैं तो ये क्या है, poorest state of our country कह सकते हैं हम, बिहार और उड़ीसा। बिहार में 33.7% Poverty, उड़ीसा में 32.6%। ये डेटा जो है ये बुक टू बुक वेरी करेगा, और ठीक है, पुरानी बुक नई बुक एडिशन में, तो आप नई बुक के हिसाब से आपको डेटा क्या रखना है, ध्यान रखना है। आया समझ में ये? फिर अगली चीज अगर देखें, ये तो हमने देख लिया इंटर स्टेट डिस्पैरिटीज में कि कौन से स्टेट्स हैं जो बिलो Poverty लाइन है। अब अबव Poverty लाइन की अगर बात करें तो there have been significant decline in poverty in Kerala, Maharashtra, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Gujarat, West Bengal, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे हम क्या देख रहे हैं, जहां पे Poverty रिडक्शन जो हमने पढ़ा ना कि there is been, ये वाला जो स्टेटमेंट मैंने आपको बताया था क्या, कि the state, the success rate of reducing poverty varies from state to state. तो अगर आप देखोगे यहाँ पे तो केरला हो गया, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, ये कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे Poverty रिडक्शन का सक्सेस रेट क्या है, बहुत अच्छा है। मतलब आ, एक समय था जब देश में हर स्टेट में गरीबी ज्यादा होगी, ठीक है, लेकिन फिर क्या होगा, ड्रास्टिकली वहां पे कुछ स्टेट्स ने अपने यहाँ गरीबी खत्म करी है। तो ये कुछ स्टेट्स हैं, ध्यान रखना है, केरला, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात, वेस्ट बंगाल। तो इन्होंने कैसे अपने यहाँ गरीबी को कम करा है, रीजन क्या है वो तो आपने बता दिया, फैक्चुअल डिटेल मैंने आपको बता दी कैसे कम किया। तो अगर स्टेट स्पेसिफिक देखें तो केरला हो गया, केरला ने क्या किया, अपने ह्यूमन कैपिटल में इन्वेस्ट किया, ह्यूमन एज रिसोर्स, ठीक है, ह्यूमन बींग्स में इन्वेस्ट किया in the form of education, health. तो उन्होंने क्या किया, अच्छा काम किया, अपना ध्यान रखा, तो अपने आप वो Poverty से ऊपर आ गए। तो केरला की कहानी हो गई है। फिर अगर आप देखोगे जैसे वेस्ट बंगाल, तो वेस्ट बंगाल में लैंड रिफॉर्म्स लाए गए, ठीक है। लैंड रिफॉर्म्स हम आगे पढ़ेंगे तो land reform causes of poverty थे कि हम सक्सेसफुली उन्हें इंप्लीमेंट नहीं कर पाए। लेकिन वेस्ट बंगाल जैसे स्टेट्स जहां पे सक्सेसफुली लैंड रिफॉर्म्स लाए गए, पहला सवाल लैंड रिफॉर्म होते क्या है, मतलब आजादी के बाद में गरीबों के बीच में जो जमीन बांटी गई ना, तो उसमें वेस्ट बंगाल काफी हद तक सक्सेसफुल रहा है। अब जब गरीबों के बीच में जमीन बट गई है तो हमने देखा था कि इकोनॉमिक कैटेगरी में लैंडलेस लेबर्स जो हैं, कैजुअल वर्कर्स जो हैं, दे आर मोर वल्नरेबल। अब आपने उनको जमीन दे दी तो गरीबी से बाहर आ ही जाएंगे ना। ये हो गया केरला, वेस्ट बंगाल। फिर अगर आप देखो जैसे आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तो ये कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जहां पे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन और गवर्नमेंट की कुछ पॉलिसी सक्सेसफुल रही है, ठीक है, and which had help the people over there to come above the poverty line, ठीक है। और महाराष्ट्र, गुजरात, ये ऐसे स्टेट है जहां पे लार्ज स्केल पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ। तो ये कारण है कि क्यों कहीं कहीं स्टेट्स अमीर हैं, या फिर कह सकते हैं कुछ स्टेट्स की पॉपुलेशन जो है वो अबव Poverty लाइन है, ठीक है, मेजर शेयर, और कहीं कुछ स्टेट्स की पॉपुलेशन मेजर शेयर जो है वो बिलो Poverty लाइन है। I hope ये कंसेप्ट क्लियर हुआ इंटर स्टेट डिस्पैरिटीज वाला। तो अब हमने Poverty को कितने डायमेंशन पे देख लिया, देखो अभी तक चैप्टर में अगर हम एक रिकॉल करें तो कैसे सोशल साइंटिस्ट देखते हैं, अलग अलग एग्जाम्पल के थ्रू वल्नरेबल ग्रुप्स कौन से होते हैं, Poverty लाइन क्या होती है जिस पे हम कैलकुलेट करते हैं। फिर हमने हमारी कंट्री की बात करी तो कुछ डेटा देखा कि Poverty ड्रास्टिकली कम हुई है, लेकिन फिर हमने इंटर स्टेट डिस्पैरिटीज में समझा कि कुछ स्टेट्स तो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं। अब इसी Poverty को अगर हम वर्ल्ड वाइड देखें तो ग्लोबल Poverty सिनेरियो क्या है, अभी क्या करना है हमें, अभी हमें सिंपल सी चीजों पर ध्यान देना है कि Poverty सिर्फ हमारे देश तक सीमित नहीं है, Poverty एक ऐसा फिनोमिना है जो वर्ल्ड वाइड ऑब्जर्व किया जाता है। तो वर्ल्ड वाइड क्या सिनेरियो है Poverty का, ग्लोबल Poverty सिनेरियो में हम ये पढ़ेंगे कि वर्ल्ड वाइड क्या सिचुएशन है Poverty की। उस चीज को हम क्या करने वाले हैं, उस चीज को हम हमारे इस वीडियो लेक्चर में कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस करने वाले हैं। I hope आपको समझ में आया कि हम पढ़ने क्या वाले हैं, ठीक है। अब देखो, there has been a substantial reduction in global poverty, it is marked with great regional differences. देखो नो डाउट जैसे हमने इंडिया में देखा था, क्या हमारी, देखो वर्ल्ड किससे बनता है, अलग अलग कंट्रीज से, जैसे अलग अलग कंट्री रिएक्ट करेगी वैसा वर्ल्ड रिएक्ट करेगा। तो वर्ल्ड वाइड भी हम अगर देखें तो Poverty तो कम हुई है नो डाउट, ठीक है, Poverty कम हुई है पिछले कुछ दशकों में अगर देखें तो Poverty कम हुई है, लेकिन Poverty कम होना और रीजनल डिफरेंसेस में बढ़ना यह भी एक बड़ा चैलेंज है। जैसे हम देखें कि चाइना ने बहुत स्पीड से Poverty कम करी है, लेकिन उतनी स्पीड से Poverty इंडिया ने कम नहीं करी। आया समझ में? तो क्या होता है, Poverty कम हुई है but it is marked with great regional differences. India फिर भी ठीक, अफ्रीकन कंट्रीज में जाओगे, सब सहारन अफ्रीकन रीजन्स में जाओगे तो वहां पे और दिक्कतें हैं, वहां पे क्या होता है, वहां पे और ज्यादा डिफरेंसेस हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, there has been a substantial reduction in global poverty, गरीबी कम हुई है लेकिन रीजनल डिफरेंसेस हैं और उन्हें खत्म कैसे किया जाना चाहिए ये भी एक बड़ा चैलेंज है हमारे सामने, ठीक है। तो अगर अब हम इसमें कुछ डेटा देखें, देखो यहाँ पे क्वेश्चन क्या बन सकता है, बच्चों को लगता है कि यार ये तो कुछ भी पढ़ लिया हमने, पता ही नहीं चला क्या पढ़ लिया, क्वेश्चन क्या बनेगा। तो क्वेश्चन सिंपल से ही बनता है, write a short note on the global poverty scenario, explain the situation of global poverty, ठीक है, explain the performance of countries world wide, how they are dealing with poverty. तो इस तरह से क्या होता है, शब्द बदल जाते हैं। बाकी जहां पे ग्लोबल Poverty की बात करी तो आपको ये पॉइंट ध्यान रखना है, ठीक है। क्या क्या पॉइंट्स हैं, तो हम यहाँ पे जो आपकी बुक में एक ग्राफ है, ठीक है, इन दोनों ग्राफ को देखो, ग्राफ यहाँ पे चेंज हो सकते हैं, बुक चेंज हो सकती है, बहुत सारी चीजें हैं। तो आप क्या करना है, आप बुक के हिसाब से पढ़ोगे चीजों को, बुक के हिसाब से पढ़ोगे तो जो डेटा है हमारे पास में, अब डेटा क्या बोलता है कि Poverty डिक्लाइन सब्सटेंशियली इन, हाँ एक और चीज इंपॉर्टेंट, अब आप बोल रहे हो कि Poverty लाइन तो वेरी करती है country to country, place to place, time to time, फिर आप पूरे वर्ल्ड वाइड कैसे कैलकुलेट करोगे? तो मैंने आपको वहां पे एक चीज बताई थी क्या, कि वर्ल्ड वाइड हमने वर्ल्ड बैंक का जो क्राइटेरिया है उसे अपनाया है Poverty को चेक करने के लिए। मतलब वर्ल्ड बैंक ने क्या बेंचमार्क सेट किया था, डॉलर 1.90, ठीक है, डॉलर 1.90 जो है वो क्या है, उन्होंने एक बेंचमार्क सेट कर दिया कि इससे ऊपर जो रहेंगे इंडिविजुअल्स वो अबव Poverty लाइन, इससे नीचे जो बिलो Poverty लाइन। तो उस क्राइटेरिया के बेसिस पे हम क्या करते हैं, अलग-अलग कंट्रीज को देखते हैं, ठीक है। तो poverty decline substantially in China and South East Asian countries. China हो गया, चाइना तो पता ही है आपको, और साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज मतलब क्या है कि जापान हो गया, इंडोनेशिया हो गया, म्यांमार, थाईलैंड, सिंगापुर, ठीक है, तो ये सारी कंट्रीज हो जाएगी साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में। तो यहाँ पे क्या होता है, poverty decline substantially in South East Asian countries in China as the result of rapid economic growth and massive investment in human resource development. तो यहाँ पे गरीबी बहुत स्पीड से कम हुई है, अगर आप ग्राफ देखोगे तो आपको ये दिखेगा, ठीक है। आ, ये जैसे यहाँ पे देखो आप, तो ये नंबर ऑफ पीपल का है और इसी के साथ साथ ये परसेंट का है, पॉपुलेशन का है कि कितना शेयर कहाँ रहता है। तो चाइना का अगर देखें हम ब्लू कलर, ठीक है, तो ये चाइना का ब्लू कलर, तो ये बहुत स्पीड से 20% से उन्होंने कम कर दी अपनी Poverty 2015 में, कुछ 2-3% लोग ही बिलो Poverty लाइन जी रहे हैं। तो इस तरह से क्या है कि इन एरियाज में बहुत स्पीड से Poverty कम हुई है। कारण क्या है, इकोनॉमिक ग्रोथ और massive investment in human resource. तो उन्होंने अपने ह्यूमन रिसोर्स में इन्वेस्टमेंट किया, इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है उनकी, उस कारण से Poverty दिखती बात है कम हो जाएगी। हम स्टार्टिंग से ये चीज पढ़ रहे हैं कि अगर ह्यूमन बींग्स को कैपेबल बना दिया जाए तो Poverty अपने आप खत्म हो जाएगी। फिर आती हमारी बारी, तो countries of South Asia, South Asia में सब आ जाएंगे, इंडिया, पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, मतलब जो पूरा एशिया है ना, तो ये पूरे एशिया में अगर हम देखें तो पूरे एशिया में यहाँ पे जैसे इंडिया भी आता है, तो ये जो साउथ एशिया वाला पार्ट है इसमें देखो इंडिया आ गया, इंडिया के बाजू में पाकिस्तान, नीचे श्रीलंका, बाजू में ऊपर नेपाल, बांग्लादेश, भूटान, तो ये जो कंट्रीज हैं, तो the decline has also been rapid. तो यहाँ पे भी मतलब उतना सेटिस्फैक्टरी रिजल्ट नहीं है जितना चाइना और south south east Asian countries का है, लेकिन फिर भी डिक्लाइन तेजी से देखने को मिल रही है at the rate of thirty, thirty four percent, ठीक है। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, Poverty डिक्लाइन हुई है। फिर आती है सब सहारन कंट्रीज, तो sub Saharan Africa poverty in fact decline from 51% in 2005 to 41%। तो ऐसा नहीं कि Poverty कम नहीं हुई है, लेकिन आज भी एक मेजर चंक जो है, ठीक है, आज भी एक मेजर चंक जैसे 41% वो क्या है, बिलो Poverty लाइन जी रहा है। तो नो डाउट Poverty क्या हुई है, कम हुई है यहाँ पे। अगर आप देखो जैसे सब सहारन, तो ये सब सहारन कंट्रीज में 51 से वो 41 पे आ गए, लेकिन आज भी क्या एक मेजर प्रपोर्शन उनकी कंट्री का बिलो Poverty लाइन जी रहा है। जैसे आप देखोगे तो मेजर प्रपोर्शन है उनका, ठीक है। वहीं चाइना का देखोगे तो पहले इतने लोग थे, अब वो सिर्फ 1% 2% पे आ गए। आ गया समझ में? तो यह चीज है कि Poverty जो है, Poverty क्या है वहां पे कम हुई है, ठीक है, लेकिन कम होने के साथ साथ में अभी भी बहुत लो, एक मेजर प्रपोर्शन जो है वो बिलो Poverty लाइन जी रहा है। फिर आते हैं लैटिन अमेरिका। लैटिन अमेरिका मतलब क्या हो जाता है, साउथ अमेरिका, मैक्सिको, यूएसए वाला पार्ट। तो in Latin America the ratio of poverty has also declined from 10% in 2005 to 4% in 2015। देखो यहाँ पे समझना, लैटिन अमेरिका की बहुत अच्छी कहानी है क्या कि ये लैटिन अमेरिका है, तो यहाँ पे पहले से ही लोग कम थे, प्रपोर्शन जो था ना, तो पूरी पॉपुलेशन का एक कम प्रपोर्शन क्या था, बिलो Poverty लाइन था। तो आज भी क्या उन्होंने प्रपोर्शन उनका 10% से 4% मतलब कम ही हुआ है, लेकिन जो रिलेटिव Poverty है कि नंबर ऑफ पीपल जो है तो वो और कम हो गए, ठीक है। तो इनके यहाँ गरीबी इन्होंने कम करी है और पहले ही कम थे और और कम कर लिए, ऐसा सीन है सिंपल सा, ठीक है। लैटिन अमेरिका में पहले से ही लोग गरीब थे, पॉपुलेशन कम गरीब थे, सॉरी, ठीक है। लैटिन अमेरिका में लोग पहले से ही कम गरीब थे और उन्होंने उन कम गरीबों में भी और गरीबी कम कर दी है, तो उनका परफॉर्मेंस बेहतर ही है, ठीक। फिर दी, अब देखो ये पूरा हमने क्या पढ़ लिया, world wide global poverty scenario पढ़ लिया, ठीक है, बढ़िया है। अब ये ग्लोबल Poverty सिनेरियो तो देख लिया, और इसी के साथ साथ में एक चीज ये भी समझना इंपॉर्टेंट कि जो यूनाइटेड नेशंस का न्यू सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, तो ये हर प्रकार की गरीबी को खत्म करने की बात करता है, ठीक है। New sustainable development goals of the United Nations UN, ठीक है, proposes ending poverty of all types by 2030। तो ये हम देख रहे हैं कि world wide global poverty scenario क्या है कि Poverty is declining, ठीक है, हर जगह अफ्रीकन, अफ्रीकन कंट्रीज में भी, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज में भी, साउथ एशियन कंट्रीज में भी, हर जगह Poverty डिक्लाइन हो रही है, ठीक है। बस ये है कि कहीं पे Poverty इतनी स्पीड से खत्म नहीं हो रही है, कहीं पे Poverty बहुत स्पीड से खत्म हो गई है। और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए कि जिस भी प्रकार की गरीबी है, चाहे खाने की गरीबी, चाहे रहने की गरीबी, सारी गरीबी को खत्म करना है यूनाइटेड डेवलपमेंट का, सॉरी यूनाइटेड नेशंस का एक गोल है, ठीक है, न्यू सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंडर में कि 2030 तक हर तरह की गरीबी को क्या किया जाए, खत्म किया जाए। I hope global poverty scenario आपको समझ में आया क्या सारी चीजें थी। हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, कॉजेज ऑफ Poverty. देखिए अभी तक हमने चैप्टर में Poverty को हर डायमेंशन से देख लिया, नेशनल Poverty, Poverty लाइन, ठीक है, inter state disparities, global poverty scenario which was our last topic. तो ये सारी चीजें हमने देख ली है। अब सवाल ये आता है कि गरीबी आई कहां से, ठीक है, खास करके इंडिया की अगर बात करें तो what were the causes of poverty. आज का कोई कंसेप्ट तो है नहीं Poverty की, एकदम से कोरोना वायरस की तरह कल के कल ही जन्म ले लिया इसने, नहीं, ठीक है, कोरोना वायरस भी पुराना है। तो यहां पे हमें समझना यह है कि Poverty आई तो आई कहां से, ठीक है। तो there were a number of causes for the widespread poverty in India. India में हम जब देख रहे थे कि कहीं 1993, 1994 के आस टाइम पे, अ, 1993, 94 के, अ, टाइम के आसपास 45% हमारी पॉपुलेशन की बिलो Poverty लाइन जी रही थी। तो ये Poverty आई कहां से, सवाल, ठीक है। तो एक कारण नहीं है, कारण बहुत सारे हैं। कारण अगर हम देखें तो लो-, अ, देखो ये ध्यान रखना आपको, ये जितने भी पॉइंट्स हैं यहाँ पे, एक पॉइंट, दो, तीन, चार, ठीक है, पांच पॉइंट, तो ये पांच नंबर का क्वेश्चन सीधा आता है क्योंकि, तो हमने उसे पांच पॉइंट्स में कन्वर्ट कर लिया। आपको ये ध्यान रखना है वो सारी चीजें कि अगर पांच नंबर का क्वेश्चन आएगा what are the different causes of poverty, तो दिगराज सर ने आपको पांच पॉइंट दिए और यही पॉइंट लिख के आना है, एंड बिलीव मी पांच नंबर पूरे मिलेंगे। क्लियर है? तो हम डिस्कस करते हैं अगर दे-, जैसे तो low level of economic development under British colonial administration, ये तो आप पॉइंट देंगे, हेडिंग देंगे, अब इसको एक्सप्लेन करना है। देखो क्या होता है, ब्रिटिश कॉलोनियल एडमिनिस्ट्रेशन, तो ब्रिटिश टाइम पीरियड पे हमारे यहाँ इकोनॉमिक डेवलपमेंट नहीं हो पाया। अब दिखती बात है कि जब पहले से हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं हो पाई है तो हम कैसे गरीबी को खत्म करेंगे, ठीक है। ब्रिटिश टाइम पीरियड में जैसे ब्रिटिशर्स हैं तो उन्होंने क्या कर रखा, हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ के ऊपर एक बैरियर लगा दिया था। कैसे बैरियर लगाया उन्होंने, तो decline in traditional handicraft and Indian industries were discouraged, ठीक है। तो यहाँ पे दो चीजें, decline in traditional handicraft and Indian industries were discouraged. तो सबसे पहले तो हमारे यहाँ जो लोग काम करते थे, हमारे यहाँ लोग किस सेक्टर में काम करते थे, हाथ से कपड़े बुनना, ये सारी चीजें। तो हमारी जो ट्रेडिशनल हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज थी उन्हें उन्होंने क्या कर दिया, पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया, ठीक है। वहां से मशीन मेड गुड्स लाते थे ब्रिटेन में, हमारे यहाँ डंप करते थे और हमारे हैंडीक्राफ्ट गुड्स को प्रोड्यूस नहीं होने देते थे। तो इस कारण से लोग अनएम्प्लॉयड हो गए। अभी आगे पढ़ेंगे, जब अनएम्प्लॉयड हो गए, जॉब्स डिक्लाइन हो गई, तो उसका क्या इंपैक्ट हुआ। एक तो ये चीज हो गई। दूसरा क्या है कि जो इंडियन इंडस्ट्रीज ग्रो हो रही थी तो वो उन्हें ग्रो नहीं होने दे रहे थे, मतलब जो थी इंडस्ट्रीज उन्हें खत्म कर दिया और जो ग्रो हो रही थी उन्हें ग्रो नहीं होने दे रहे थे। ये इस कारण से क्या होता है, इस कारण से लोगों के पास जॉब नहीं है अब, ठीक है, जॉब्स डिक्लाइन, जॉब्स घटती है, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ती है, लोग अनएम्प्लॉयड घूम रहे हैं, तो काम है नहीं, अनएम्प्लॉयड घूमेंगे तो पैसा भी नहीं होगा, ठीक है। तो low growth rate and income, तो इकोनॉमी तो ग्रो करेगी नहीं क्योंकि सारी इंडस्ट्रीज वगैरह सब कुछ ठप हो गया है, लोगों के पास काम नहीं है, तो उसी कारण से ग्रोथ रेट कम हो गई है, ग्रोथ रेट कम हो गई है, काम नहीं है तो लोगों के पास पैसा भी नहीं है, ठीक है। मजा आया स्क्रिबल करने में, लेकिन समझना हमें क्या है कि ग्रोथ रेट कम है, इनकम भी नहीं है, उसी के साथ साथ में क्या हो रहा है कि पॉपुलेशन बढ़े जा रही है, पॉपुलेशन रुकने का नाम नहीं ले रही है। अब देखो लोग बढ़ रहे हैं तो लोग खाएंगे पिएंगे, ऐसा नहीं है कि आप पैसा नहीं है तो खाना छोड़ दोगे आप, ठीक है। तो माना स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कम हो जाएगा, लेकिन आपके एक्सपेंसेस तो बढ़ेंगे, तो पॉपुलेशन वॉज इंक्रीजिंग, ठीक है। हमारी ग्रोथ रेट कम, पैसे भी कम और पॉपुलेशन बढ़ रही थी। अब इसके चलते we got trapped under the cycle of poverty. अब साइकिल में हमें ऐसा नहीं सोचना कि कहीं साइकिल आई और वो गरीब की साइकिल थी। साइकिल ऑफ Poverty मतलब क्या है, मैंने आपको समझाया था साइकिल ऑफ Poverty में कि चीजें कैसे काम करती है। अनएजुकेटेड रहेगा, विशियस साइकिल बताया था ना कि अब देखो यहाँ पे हमारे पास में क्या है, ग्रोथ रेट नहीं है, पैसा नहीं है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, तो ज्यादा पॉपुलेशन के लिए ज्यादा खर्चे होंगे, पैसा है ही नहीं है, तो क्या होगा कि पेरेंट्स अपने बच्चों को नहीं पढ़ा पाएंगे, वो बच्चा फिर क्या होगा, वो बच्चा भी अपने बच्चों को नहीं पढ़ा पाएगा, या फिर कह सकते हैं इसकी हेल्थ कंडीशन पर ध्यान नहीं दे पाएंगे, तो आगे आने वाली ऑफस्प्रिंग्स भी क्या होगी, कमजोर ही जन्म लेगी। तो उसके चलते क्या होता है कि हम एक ट्रैप में फंस गए, और अब ट्रैप में से निकलते कैसे, तो कहीं ना कहीं जब इंडस्ट्रीज ग्रो करेगी, जब हमारे यहाँ पैसा थोड़ा सा कहीं से बाहर से ही आया अगर पैसा, तो हमारा ये साइकिल ऑफ Poverty टूटेगा। आ गया समझ में? तो एक कारण ये था, low level of economic development under British colonial administration. दूसरा कारण क्या है, fruits of green revolution was limited to some parts of India only. अब देखो नो डाउट ग्रीन रेवोल्यूशन के टाइम पे, green revolution story of village Palampur में पढ़ाया था मैंने आपको क्या, कि जब आप मॉडर्न इनपुट्स वगैरह यूज करके आपने एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन बढ़ाया, दिखती बात है एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन बढ़ा तो उस एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन बढ़ने के चलते अब ज्यादा क्रॉप्स पैदा होगी, ज्यादा क्रॉप्स पैदा होगी तो बेचेंगे किसान, किसान जब बेचेंगे तो ज्यादा पैसा कमाएंगे, तो इनकम बढ़ी, ठीक है। तो no doubt fruits of green revolution were very sweet, ठीक है, बहुत अच्छा था कि पैसा कमाया, लेकिन it was limited to some parts of India only. मतलब कि ये जो ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ तो ये पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, तो वहाँ के किसान तो गरीबी से ऊपर आ गए। जो हमने देखा था अभी क्या कि स्टेट सच एज हरियाणा वगैरह जो है तो यहाँ पे Poverty का लेवल कम है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ग्रीन रेवोल्यूशन ने Poverty कम कर दी है। लेकिन अब मान लो ऐसे स्टेट जहाँ पे ग्रीन रेवोल्यूशन आया ही नहीं है, ग्रीन रेवोल्यूशन नहीं आया, मान लो छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश उस टाइम पे नहीं आया, तो यहाँ पे इन एरियाज में तो उतना डेवलपमेंट नहीं होगा, तो लोग यहाँ पे क्या है, गरीब ही रहेंगे। दूसरा फैक्टर हो गया, ठीक है। अब देखो एग्रीकल्चर सेक्टर में उतना काम नहीं था लोगों के पास में, इंडस्ट्रीज जॉब नहीं दे पा रही थी, तो लोगों ने माइग्रेशन स्टार्ट कर दिया, migration to cities and low level of living standard. अब देखो क्या होता है, लोगों के पास जब गाँव पे काम नहीं था तो हमने ये देखा कि गाँव से लोग शहरों की तरफ माइग्रेट कर गए। लोग माइग्रेट तो कर गए, लेकिन ऐसा नहीं कि उनका रेड कारपेट एंट्री हो रही है, आइए बस आप ही का इंतजार था। अब वो जो लोग माइग्रेट कर रहे हैं तो वो माइग्रेट करे तो वहाँ पे उनको इंडस्ट्रीज में भी जॉब नहीं मिल रही है मान लो। अब जॉब नहीं मिल रही तो people migrated and started doing unorganised आएगा, क्या लिखते हैं ये लोग, ठीक है, अनऑर्गेनाइज्ड। तो uh, वहाँ पे क्या हो गया, लोगों ने अनऑर्गेनाइज्ड जॉब्स में काम करना चालू कर दिया। क्लियर? तो इंडस्ट्रीज में आए, इंडस्ट्रीज में माइग्रेट होके आए, मतलब गाँव से शहर में आ गए, शहर में लेकिन जॉब नहीं थी, तो उन्होंने फिर यहाँ पे क्या छोटे मोटे काम करना चालू कर दिए, ठेला धका रहे हैं, ठीक है, फुटपाथ पे दुकानें लगा रहे हैं, तो इस तरह से छोटे छोटे काम चालू किए, अनऑर्गेनाइज जॉब्स। अब दिखती बात है कि यहाँ पे कोई ऐसा पैकेज तो नहीं मिलेगा कि दो करोड़ का पैकेज मिल गया आपको, आओ अब क्या करना है आपको यहाँ पे फुटपाथ पे दुकान लगाना है, नहीं, तो लो इनकम ग्रुप रहेगी ना, लो इनकम रहेगी। अब लो इनकम है तो वो घर भी सस्ता देखेंगे, खाने पीने की चीजें भी सस्ती लेंगे, ये सारी दिक्कतें होंगी क्योंकि पैसा कम है, ठीक है। तो couldn't afford a better living standard, तो उसी कारण से वो एक बेहतर लिविंग स्टैंडर्ड को अफोर्ड नहीं कर पाए। अब जब वो बेहतर लिविंग स्टैंडर्ड को अफोर्ड नहीं कर पाए तो उसका मतलब क्या होगा, गरीबी, ठीक है। टॉपिक क्या है हमारा, कॉजेज ऑफ Poverty. ऐसा लग रहा है मैथ्स पढ़ रहे हैं, देखो सारी चीजें रिलेटेड है, आ गया समझ में। ग्रीन रेवोल्यूशन के फ्रूट्स लिमिटेड थे तो सारी जगह डेवलपमेंट नहीं हो पाया, इस कारण से कुछ जगह गरीबी थी। अब जब एग्रीकल्चर सेक्टर में लोगों को ऐसा लग रहा कुछ नहीं हो रहा है, माइग्रेट कर जाते हैं, शहर में आते हैं तो शहर में भी काम नहीं है, अब जो काम मिला है वो काम करेंगे, तो वहाँ पे क्या होता है, खूब पैसा नहीं कमा पा रहे हैं, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग कम जा रहा है, मतलब गरीबी में फंस गए लोग। तो एक कॉज ये हो गया। फिर क्या है, huge income inequalities in the another is the another reason of poverty. ये भी समझना इंपॉर्टेंट चीज है, क्या कि गरीबी का एक कारण ये भी है कि पैसा तो है लेकिन पैसा अनइक्वल तरीके से है। आप देखोगे तो हमारी कंट्री में बहुत पैसा है, ठीक है, अगर आप इकोनॉमिक के साइज के हिसाब से देखोगे तो इकोनॉमी के साइज के हिसाब से अभी रिसेंटली हमारा हम एक और स्टेप ऊपर आ गए। तो इकोनॉमिक इनइक्वालिटीज का मतलब यहाँ पे क्या है कि हमारी कंट्री में ऐसा है, अमीर और अमीर हो गया, गरीब और गरीब हो गया, तो ये इनकम इनइक्वालिटीज है। इनकम इनइक्वालिटीज मतलब कि इनकम अनइवन तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड है, किसी के पास बहुत है, किसी के पास नहीं है। क्यों है ऐसा? तो फेलियर ऑफ लैंड रिफॉर्म्स, मतलब इंडिपेंडेंस के बाद में लैंड रिफॉर्म लाए गए। जैसे हमने देखा कि वेस्ट बंगाल में Poverty इसलिए कम हो गई क्योंकि वहाँ पे लैंड रिफॉर्म्स सक्सेसफुल रहे, लेकिन जहाँ पे सक्सेसफुल नहीं रहे तो वहाँ पे गरीबों के पास में जमीन मिली ही नहीं। जब जमीन नहीं मिली तो कैजुअल लैंडलेस लेबर है वो, वो क्या है, लैंडलेस लेबर है, तो गरीबी में वल्नरेबल ग्रुप हो गए, गरीबी में फंसे हुए हैं। तो इस तरह से फेलियर ऑफ लैंड रिफॉर्म्स एक कारण हो गया।
लैक ऑफ लैंड रिसोर्सेज, वही चीज है कि लैंड रिसोर्सेज की कमी है। अगर हर हर इंसान के पास हमारे, देखो एक तो पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, तो जमीन अगर दो भी दोगे तो बहुत कम कम जमीन, स्मॉल फार्मर्स का प्रपोर्शन बहुत ज्यादा है, और स्मॉल फार्मर्स के चलते क्या होता है, स्मॉल फार्मर्स के चलते दिक्कत ये जाती है कि कम से कम उनके बीच में इनकम डिवाइड हो जाती है, कम से कम इनकम डिवाइड हो जाती है, तो यहाँ पे क्या है, इनकम इनइक्वालिटी देखने को मिलेगी कि जिनके पास पैसा है तो उनके पास खूब पैसा है, जिनके पास नहीं है तो बिल्कुल ही नहीं है, उस तरह से एक कारण ये हो गया, ठीक है। तो तीन और एक चार हो गए, और ये पांचवा कारण जो है हमारा क्या है कि socio cultural and economic factors are also responsible for poverty. अब देखो हमारे यहाँ इतने सारे मतलब सामाजिक और सांस्कृतिक, उसी के साथ साथ इकोनॉमिक मतलब क्या हो जाएगा, इकोनॉमिक ध्यान नहीं आ रहा है, ठीक है। तो सोशियो कल्चरल मतलब सामाजिक सांस्कृतिक कैसे होते हैं कि आ, हमारी सोसाइटी में ऐसे बहुत सारे रिचुअल्स हैं, या फिर कह सकते हैं हमारी सोसाइटी में ऐसे बहुत सारी प्रैक्टिसेस हैं, हमारी सोसाइटी का कल्चर ऐसा है कि जहां पे गरीबों को सोसाइटल प्रेशर के चलते कभी-कभी खर्च करना पड़ता है। जैसे कि एग्जांपल देते हैं, in order to fulfil social obligation and observe religious ceremonies, people in India including the very poor spends a lot of money. जैसे अब सोशल ऑब्लिगेशन क्या है कि शादी हो रही तो हमारा डाउरी सिस्टम है, ठीक है। तो अब क्या होता है, आदमी गरीब है लेकिन उसकी शादी करना उसको अपनी बेटी की, तो उसको क्या करना पड़ेगा, दहेज देना पड़ेगा। कर्ज ले रहा है वो इंसान लेकिन दहेज देना पड़ रहा है, क्यों? क्योंकि सोशल ऑब्लिगेशन है, सोशल प्रेशर है। अब इससे भी एक बुरा हाल मैं बताता हूं, ठीक है। मृत्यु भोजन जो होता है, मृत्यु भोज जो होता है, मतलब किसी की डेथ हो जाती है तो क्या होता है कि आदमी को तेरहवें दिन क्या करना पड़ता है, पूरे गांव को खाना खिलाना पड़ता है। तो अब क्या हो रहा है, मान लो कि कोई एक वर्किंग पर्सन था, मान लो एक फैमिली है, एक फैमिली में एक आ, जो हेड ऑफ the family थे वो पैसा कमाते थे, वो मान लो कुछ जॉब करते थे, पैसा कमाते थे, उनकी डेथ हो जाती है। तो अब क्या हो गया, उनकी डेथ हो गई है, ठीक है। अब क्या हो गया, सोर्स ऑफ इनकम गया, अब पैसा आना बंद हो जाएगा। लेकिन सोशल ऑब्लिगेशन ये है कि वो आदमी की मृत्यु हुई है और परिवार वालों को अब क्या करना पड़ेगा, अंतिम संस्कार करना पड़ेगा, मृत्यु भोज देना पड़ेगा, तरह तरह के पूरे खर्चे करना पड़ेंगे। आया समझ में? तो यहाँ पे कोई ऐसा सेलिब्रेशन का टाइम थोड़ी ना कि मृत्यु आपको पार्टी दे रहे हो आप लोगों को, लेकिन सोशल ऑब्लिगेशन है, रिलीजियस प्रोग्राम, मतलब एक तरह से कह सकते हैं रिलीजन से जुड़ी चीजें। तो इसके चलते क्या हो रहा है, people in India including the very poor spend a lot of money. और इसी के चलते क्या है कि गरीबों को भी बहुत खर्च करना पड़ता है इस सोशो कल्चरल कह सकते हैं फैक्टर के ऊपर। आगे समझ में ये how clear हुआ ना कि कैसे सोशल ऑब्लिगेशन, रिलीजियस सेरेमनीज, इन सारी चीजों में पैसा खर्च होता है। क्लियर? अब फिर क्या है, small farmers need to buy agricultural inputs. जैसे अब देखोगे आप क्या, तो ग्रीन रेवोल्यूशन जो हमने बताया आपको अभी, तो ग्रीन रेवोल्यूशन में क्या हो रहा है कि जो लागत होती है, जो कॉस्ट होती है फार्मिंग की, इनपुट कॉस्ट जो होती है वो बढ़ते जा रही है। छोटे किसानों को सीड, फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड हर चीज खरीदना पड़ेगा, ठीक है। And since poor people hardly have any savings they borrow. अब गरीब किसान को खेती करना है, उसके पास नहीं है पैसा, लेकिन आप खेती करने के लिए तो आपको जरूरत तो लगेगी ना इनपुट की। जब तक आप एक H Y V variety seeds नहीं लाओगे, हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स नहीं लाओगे, उससे सो नहीं करोगे, तो आपको ऐसा लगेगा क्या फसल पता नहीं पैदा होना हो, तो इसके लिए आप बोरो करोगे। अब बोरो तो कर लिया, but if you are unable to repay, repay क्यों नहीं कर पा रहे हो? क्योंकि आपके पास सेविंग नहीं थी और आपकी क्रॉप उस साल मान लो फेल हो गई है, क्रॉप फेल हो गई, जैसे एग्जाम फेल होती वैसे नहीं, मान लो बैड वेदर कंडीशन के कारण प्रोड्यूस नहीं हो पाया कुछ, तो अब क्या होगा, they become victims of indebtedness, तो अब वो कर्ज में डूब जाते हैं। आया ना समझ में? तो ये ऐसे इकोनॉमिक फैक्टर्स है कि आपको पैसा कमाने के लिए पैसा उधार लेना पड़ रहा है, लेकिन वो पैसा आप सही यूटिलाइज नहीं कर पाए, फंस गए, वहां पे आपको क्या होगा, आपको कर्ज में डूबना पड़ेगा। तो यही दिक्कत होती है अधिकतर फार्म डिस्ट्रेस जो है हमारी कंट्री में, जो अधिकतर देखते हैं एग्रीकल्चर सेक्टर में जो प्रॉब्लम्स हैं, तो वो यही कारण से है, ठीक है, जो डेप्ट ट्रैप में फंस गया हमारा फार्मर। टेंथ क्लास में आप इसी बारे में और पढ़ोगे इकोनॉमिक्स में, clear. So so the high level of indebtedness is both the cause and effect of poverty. अब यहां पे वही चीज देखने को मिल रही है कि जो हाई लेवल ऑफ इंडेप्टनेस है, कोई इंसान गरीब है, मतलब कर्ज में डूबा हुआ है, कर्ज में डूबा हुआ है, इस कारण से वो क्या हो रहा है, गरीबी से ऊपर नहीं आ पा रहा है, और वो गरीब है इस कारण से उसे कर्ज लेना पड़ रहा है। आगे समझ में, जैसे हमने सोशल एक्सक्लूजन में देखा था cause and consequences of poverty, वही चीज यहां पे भी आ रहा है कि गरीबी क्यों है, क्योंकि वो इंसान आ, क्योंकि वो इंसान कर्ज में दबा हुआ है, कर्ज में दबा है तो उसे क्या करना पड़ रहा है, अपना कर्ज चुकाना पड़ रहा है, इंटरेस्ट पे करना पड़ रहा है, तो इस कारण से वो गरीब होते जा रहा है, ठीक है। अब उसने कर्ज लिया क्यों था आप बोलोगे, तो कर्ज भी इसलिए लिया था क्योंकि वो गरीब था। आया ना समझ में? तो वही चीज है यहाँ पे, cause and effect of the poverty, indebtedness is both the cause and effect of poverty. I hope एक बहुत ही शानदार आंसर लिख सकते हो आप। सारे पॉइंट डिस्कस किए हमने कॉजेज ऑफ Poverty में, और एक हाई प्रोबेबिलिटी क्वेश्चन है जो पूछा जाता है एग्जाम में। Till here things are things should be crystal clear, ठीक है, यहां तक सारी चीजें क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए, आपको पूरे कंसेप्ट समझ में आना चाहिए। पढ़ेंगे एंटी Poverty मेजर्स के बारे में। अभी तक हमने चैप्टर में क्या देखा, अभी तक हमने चैप्टर में सारी ब्रॉड आउटलाइंस देख ली कि Poverty किस तरह से चैलेंज है, क्या-क्या Poverty के सिनेरियो हैं, ये सारी कहानी समझ चुके हैं। अब सवाल हमारे सामने क्या आता है, सवाल हमारे सामने ये आता है कि Poverty तो है, गरीबी है, लेकिन गरीबी को खत्म करना भी एक बड़ा चैलेंज है हमारे सामने। तो एंटी Poverty मेजर्स में हम वही देखने वाले हैं कि Poverty को खत्म कैसे किया गया है, ठीक है। स्टार्ट करते देखो, तो the current anti poverty strategy of the government is based broadly on two planks. इस चीज को समझना बहुत अच्छी तरह से। Poverty है, Poverty को खत्म कैसे करना है, क्वेश्चन आया what is the strategy of government to fight poverty, ठीक है। टू फाइट Poverty गवर्नमेंट की स्ट्रेटेजी क्या है, तो the current strategy of government is based on two broad planks, दो हिस्सों पे डिवाइडेड है, या फिर कह सकते हैं there are two ways through which government is fighting with poverty. What are those two ways? First way is promotion of economic growth and the another one is targeted anti poverty programs. दोनों शब्द को समझो, ठीक है। Understand the essence of the plans. यहां पे क्या बोल रहा है, प्रमोशन ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ। पहले तो हम गरीबी को कैसे खत्म करेंगे, इकोनॉमिक ग्रोथ की मदद से। मतलब आप इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रमोट करो, आप इंडस्ट्रीज लगाओ, आप क्या करो, आप इंडस्ट्रीज लगाओ, आप रोड बनाओ, ये सारी चीजें करो, जिससे क्या होगा, डेवलपमेंट होगा, इकोनॉमी ग्रो करेगी। तो आप जब इकोनॉमी ग्रो करेगी तो दिखती बात है अपने आप गरीबी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। दूसरा, दूसरा मेजर क्या है, दूसरा मेजर है टारगेटेड एंटी Poverty प्रोग्राम्स। ये क्या है वो भी बताऊंगा, ये क्यों लाने की जरूरत पड़ी। आप बोलोगे कि एक से भी ग्रो कर सकती थी इकोनॉमी, ग्रो करके आप अपने आप Poverty खत्म कर दोगे, तो अब सारी कहानी समझते हैं देखो, ठीक है। तो Poverty इरेडिकेशन या फिर कह सकते हैं our anti poverty measures are based on two wings two planks, and those two wings two planks are, uh, written here, ठीक है। ये दो प्ला-, uh, प्लान है। अब ये जो दो प्लैंक्स हैं तो इसको हम दोनों को एक एक से समझते हैं। Low during the initial period. अब जैसे इकोनॉमिक ग्रोथ की बात की जाए, मैंने आपको बता दी इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होगी, आप इंडस्ट्रीज लगा रहे हैं, ठीक है, आप रोड बना रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, आप लोगों को एम्प्लॉयमेंट देने के लिए किसी ना किसी प्रकार से आपकी इकोनॉमी में पैसा लगा रहे हैं ताकि इकोनॉमी ग्रो करे। इससे Poverty कैसे खत्म हो जाएगी? इससे Poverty सीधे ऐसे खत्म होगी कि जब इकोनॉमी ग्रो करेगी तो अपने आप लोगों को काम मिलेगा, सारी चीजें, तो जो गरीबी है वो खत्म होते चली जाएगी, ठीक है। तो low during the initial period, तो ये इकोनॉमिक ग्रोथ शुरुआती दौर में, ठीक है, इनिशियल पीरियड में इकोनॉमिक ग्रोथ वाज लो, कम थी इकोनॉमिक ग्रोथ, उतनी नहीं थी। लेकिन अब देखोगे नाइनटीन एटीज, तो after nineteen eighties India's economic growth has been of the fastest in the world, ठीक है। तो नाइनटीन एटीज के बाद से जैसे जैसे हमारी कंट्री में लिबरलाइजेशन ये सारी चीजें बढ़ती चले गई, थोड़ा सा गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर भी बढ़ा, तब क्या होता है, तब हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ और तेजी से बढ़ी। तो इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही थी हमारी शुरुआत में लो थी, फिर क्या होता है, स्पीड अप होती है इकोनॉमिक ग्रोथ। तो ये हमारा ग्राफ कुछ इस तरह से बनेगा कि हमारी इकोनॉमी, इकोनॉमी नाइनटीन एटीज के बाद बहुत तेजी से बढ़ी, ठीक है, six percent during the nineteen eighties and nineteen nineties, तो सिक्स परसेंट तक हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़ी है। और अभी रिसेंट ईयर्स में देखोगे तो अभी तो कम है फिलहाल, लेकिन इससे पहले पिछले कुछ पांच सालों से पहले क्या था, इकोनॉमिक, हमारी इकोनॉमी बहुत अच्छी परफॉर्म कर रही थी, ठीक है। अभी इकोनॉमिक ग्रोथ हुई है तो इसका इंपैक्ट क्या हुआ, what is the impact of economic growth? आप बोल रहे हो इकोनॉमी ग्रो कर गई, आपकी इकोनॉमी बढ़ गई, आपकी इकोनॉमी आगे जा पहुंची है, तो उसका इंपैक्ट क्या हुआ? उसका इंपैक्ट हुआ कि economic growth is related to poverty reduction. दिखती सी बात है, जब इकोनॉमी ग्रो करेगी, इकोनॉमी में पैसा आएगा, तो अपने आप जो आपके देश में गरीबी है वो कम हो जाएगी, Poverty रिडक्शन, ठीक है। Both the things are directly related, ठीक है, एक डायरेक्ट रिलेशन देखने को मिल रहा है कि इकोनॉमी ग्रो करेगी तो Poverty क्या हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगी, लोगों को एम्प्लॉयमेंट वगैरह ये सारी चीजें। अब इकोनॉमिक ग्रोथ में सारी चीजें आ जाएगी, स्कूल्स बने, सब कुछ बना, बच्चे स्कूल जाने लगे, स्कूल जाने लगे तो वो पढ़ लिख लिए तो उन्होंने कुछ और अच्छा बेहतर काम स्टार्ट कर दिया, विमेन एजुकेशन, ये सारा सब कुछ। लेकिन अब आप बोलोगे कि इकोनॉमिक ग्रोथ से ही अपने आप Poverty खत्म हो जाती है, ठीक है। टारगेटेड एंटी Poverty प्रोग्राम्स लाने की जरूरत क्यों पड़ी, क्या है टारगेटेड एंटी Poverty प्रोग्राम्स? तो टारगेटेड एंटी Poverty प्रोग्राम लाने की जरूरत इसलिए पड़ी, समझना इस चीज को, क्योंकि इकोनॉमी ग्रो कर रही थी, लेकिन इकोनो-, अब दिखती बात है बारिश हो रही है, तो बारिश हो रही है तो इसका मतलब ये नहीं कि हर इंसान गीला होगा, ठीक है, जो छत के नीचे खड़ा है उसके ऊपर बारिश के पानी जाएगा क्या? नहीं जाएगा। तो वैसे ये इकोनॉमिक ग्रोथ हो रही थी तो जिसमें कैपेबिलिटी थी वो तो आगे बढ़ गया, लेकिन कुछ सेक्शन ऐसे भी थे जो पीछे रह गए। कह सकते हैं जो ट्राइबल कम्युनिटीज थी, जो रूरल एरियाज थे, वहां तक इकोनॉमिक ग्रोथ के उतने एडवांटेज नहीं हो पाए, ठीक है, वहां तक इकोनॉमिक ग्रोथ के, मतलब जो कह सकते हैं कि इकोनॉमिक ग्रो करी, ठीक है, उसका फल जो था तो हर इंसान में नहीं बटा, कुछ जो पीछे थे जो कह सकते हैं वल्नरेबल थे, जो कह सकते हैं क्या, जो उतने कैपेबल नहीं थे, जो पीछे रह गए, तो अब उन्हें भी तो आगे लाना है, ठीक है। जिन लो-, जिन लोगों ने इकोनॉमिक ग्रोथ के एडवांटेजेस नहीं ले, आ, ले पाए, तो उन्हें कैसे आप उन गरीबी से बाहर निकालोगे, ठीक है। What is the plan for them. तो अब यहां पे समझना, जो दूसरा हमारा प्लान क्या, फिर कह सकते हैं जो दूसरा तरीका है, जो, आ, कह सकते हैं डुअल, डुअल सिस्टम से हम हमारी इकोनॉमी को ग्रोथ, आ, ग्रो करवा रहे हैं। तो जो डुअल, आ, आइडिया है हमारा for the, uh, eradication of poverty, तो वो था टारगेटेड एंटी Poverty प्रोग्राम। अब देखो टारगेटेड, टारगेटेड समझते हो आप, तीर निशाना लगाना, टारगेट लगाना, तो targeted anti poverty. Anti poverty मतलब क्या है? एंटी Poverty मतलब जो Poverty के अगेंस्ट में हो। तो हम ऐसे प्रोग्राम्स बनाएंगे, आखिरी में प्रोग्राम है, तो हम ऐसे प्रोग्राम बनाएंगे which are targeted towards the poverty, eradication of poverty, anti poverty है वो। तो अब ये ऐसे प्रोग्राम्स बनाए गए, ठीक है। पहले तो हमने क्या करा, दिखती बात है, देखो पहले हमने रेस लगवा दी, तो रेस लगवाई तो सारे लोग दौड़ गए। अब जो नहीं दौड़ पाए तो उनको गाड़ी में बिठा के आगे ले जा रहे हैं हम, ऐसी कहानी है कुछ। तो हमने पहले इकोनॉमिक ग्रोथ पे फोकस किया, इकोनॉमिक ग्रो कर गई, बहुत सारे लोग अपने आप Poverty से बाहर आ गए। अब जो नहीं आ पाए थे तो उनके लिए टारगेटेड एंटी Poverty प्रोग्राम्स चलाए। अभी जो टारगेटेड एंटी Poverty प्रोग्राम्स थे, तो policies and programmes which directly और indirectly targeted to reduce poverty, क्या क्या है इसमें? तो इसमें देखो Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, MNREGA, NREGA जो कहना है, प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना, अभी इन सबको डिटेल में बताएंगे। तो these are some of the programmes which are anti poverty programme, जो गरीबी को खत्म करने के पर्सपेक्टिव से बनाए गए, ठीक है। इसमें से देखो ये पांचों हम समझेंगे। अंत्योदय अन्न योजना जो है, तो आपका नेक्स्ट चैप्टर जो है, तो पूरा का पूरा फूड सिक्योरिटी वाला चैप्टर इस पॉलिसी पे बेस्ड है, या फिर कह सकते हैं इस पॉलिसी को एक्सटेंसिवली डिस्कस किया है, तो उसे वहां डिस्कस कर लेंगे हम, ठीक है। तो अब जैसे रूरल एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम है, स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना है, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना है, तो ये आपके सिलेबस में पांच प्रोग्राम्स हैं जो एंटी Poverty प्रोग्राम्स के, अ, कह सकते हैं स्फीयर में आते हैं, और जिनके पर्सपेक्ट, जिनका पर्सपेक्टिव क्या था, जिनका पर्सपेक्टिव था टू इरेडिकेट दी Poverty, ठीक। अब Mahatma Gandhi national rural employment guarantee act, question ऐसे आते देखो इस चैप्टर से क्या कि explain Mahatma Gandhi national, uh, uh, national rural employment guarantee act, MNREGA जो है पॉलिसी उसे एक्सप्लेन करो, what are the provision of MNREGA, ठीक है। तो हम समझते हैं 2005 में आई, ठीक। It aims to provide 100 days of wage employment to every household, हर एक घर से 100 दिनों का गारंटीड काम देने की घोषणा कर दी सरकार ने कि भैया देखो सबसे दिखती बात है क्या कि लोग गरीब क्यों हैं, क्योंकि उनके पास काम नहीं है। अब काम नहीं है तो हम अगर काम दे देंगे तो गरीबी अपने आप खत्म हो जाएगी। तो यहाँ पे बात करी कि 100 डेज ऑफ गारंटीड एम्प्लॉयमेंट हर फैमिली में, हर हाउस होल्ड में मिलेगा ही मिलेगा, ठीक। अब देखो, अब बोलोगे 100 दिन में क्या होता है, 365 दिन होते हैं साल में, 365 में से 100 दिन काम दे दोगे तो अब देखो छुट्टियां भी बनाता है इंसान, 50-100 दिन की छुट्टियां, और कुछ वो भी तो कर रहा होगा पहले, तो वो जो कर रहा है वो ठीक उतना, और 100 हमने दे दिए तो ऐसे करके आदमी काम चला लेगा। तो it aims to provide 100 days of wage employment to every household, हर घर के इंसान को 100 दिन का 100 डेज ऑफ वेज एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, ठीक है।
One third of the propose job have been reserved for women. Women के लिए कितना? One third of the propose jobs have been reserved for women. महिलाओं के लिए जो जितनी भी जॉब देंगे तो पूरी जॉब जितनी भी देंगे हम लोगों को उसमें से वन थर्ड वुमेन को, ताकि वुमेन भी क्या हो इकोनॉमिकली, जैसे हमने देखा कि इकोनॉमिक ग्रोथ में सब ग्रो कर गए, लेकिन जो पीछे रह गए थे, जो वल्नरेबल थे, ठीक है, वो लोग नहीं ग्रो कर पाए, तो वुमेन के अपलिफ्टमेंट के लिए स्पेशल प्रोविजन डाल दिया। The share of schedule caste, schedule tribe women person day in scheme are 23%, 17% and 53%। तो अगर शेयर देखा जाए पर डे वुमेन जो काम दिया जा रहा है, तो शेड्यूल कास्ट को 23% शेयर रहेगा शेड्यूल कास्ट के लिए, मतलब 23% जॉब्स जो है वो शेड्यूल कास्ट को, 17 शेड्यूल ट्राइब को और 53 विमेन को, इस तरह से काम डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया। The average wage has increase from 65 in 2006-7। 2006-7 में जो काम करवाते थे तो पैसा भी कितना दोगे ये भी है ना, ऐसा थोड़ी ना कि 15-20 लाख का पैकेज दे दिया है। तो पहले पैंसठ रुपए पर दिन दिए जाते थे, पर डे दिए जाते थे, अ, 2006-7 में, और उसी वेज को बढ़ा दिया है तो 132 कर दिया है, 132 कर दिया कब? 2013-14 में। तो आप दिखती बात है कि ये भी महंगाई को समझ रहे हैं, महंगाई बढ़ रही है तो, अ, वेजेस भी बढ़ाई जा रही है, ठीक है। तो Mahatma Gandhi national rural employment act या फिर मनरेगा, गवर्नमेंट चेंज होती है नाम बदलते चले गए, पहले नरेगा था, मनरेगा हो गया, ठीक है। तो ये एक Poverty, एंटी Poverty प्रोग्राम। दूसरा प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना। प्राइम मिनिस्टर, अ, रोजगार योजना इट स्टार्टेड इन, देखो अब यहाँ पे क्या है, क्वेश्चन आता है ना तो इसको ऐसे ही समझ सकते हो, प्राइम मिनिस्टर को ध्यान मत दो, अभी ध्यान दो रोजगार योजना। तो मतलब ये ऐसा प्रोग्राम था जिसमें एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के पर्सपेक्टिव से बनाया गया था, रोजगार, रोजगार यानी एम्प्लॉयमेंट, ठीक है, पीएमआरवाई। तो इसके बारे में अगर लिखने को आया तो तीन पॉइंट है हमारे पास। 1993 में स्टार्ट किया गया। Aim of the program is to create self employment, employment generate करना है, self employment opportunities for educated unemployed youth in rural areas and small town. तो हमने देखा कि बहुत सारे एक तरह का अनएम्प्लॉयमेंट ये भी था, अनएम्प्लॉयमेंट हमने देखा था, एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट। तो एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट को खत्म करने के लिए जो एजुकेटेड यूथ थे उन्हें काम देने पे फोकस करता था प्राइम मिनिस्टर रोजगार योजना, ठीक। They are, they are helped in setting up small business and industries. तो यूथ को उन्होंने छोटे-छोटे बिजनेस और इंडस्ट्रीज स्टैब्लिश करने में क्या करी, मदद करवाई, ठीक है। बोला कि आपको हम मदद करेंगे बिजनेस स्टैब्लिश करने में। Rural employment generation programme REGP, rural employment generation programme क्या है? It was launch in 1995, ठीक है। The aim of the programme is to create self employment, वही वाली बात है, यहाँ पे भी एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। सारे प्रोग्राम्स मैंने आपको बताया गरीबी का कारण क्या है, अनएम्प्लॉयमेंट। तो प्रोग्राम जो थे तो बेसिकली फोकस करते थे किस पे, कि हाँ गरीबी खत्म करने के लिए हम लोगों को काम दे दें। तो यहाँ पे aim of the programme is to create self employment opportunities, ठीक है। मतलब खुद से आदमी, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट का मतलब ये होता है कि आप खुद से काम सीख लो, खुद से काम करने लगो और तो और लोगों को भी देने लगो, तो बिजनेस वगैरह सेटअप करने में मदद करवाने लगे, ठीक है। A target for creating 25 lakh new jobs, तो इस programme, ambitious programme, it was an ambitious programme, ठीक है, and under which a target of generating 25 lakh jobs was set, ठीक है, has been set for programme under the Tenth five year plan, ये हो गया। और क्या क्या प्रोग्राम थे? तो स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना, इसे 1999 में लॉन्च किया गया, ठीक। इन्हें ध्यान बस इतना ही रखना है, दो दो तीन तीन पॉइंट्स हैं, अगर एग्जाम में डायरेक्ट आता है तो, वैसे पॉसिबिलिटी कम रहती है, वन मार्क्स टू मार्क्स में पूछ लेते हैं। The programs, the program aims at bringing the assisted poor families above the poverty line by organizing them into self help groups, ठीक है। तो ये प्रोग्राम किस चीज पे फोकस करता है? प्रोग्राम फोकस करता है, the program aims at bringing the assisted poor families. Swarna Jayanti Gram Swarozgar, Gram Swarozgar बोल रहे हैं, देखो मतलब कि जो रूरल एरियाज है वो खुद अपने आप डेवलप हो जाए। तो ये रूरल एरिया में वही बात की गई है कि जो पुअर फैमिलीज हैं, ठीक है, तो उन्हें poverty लाइन से ऊपर लाने में मदद की जाए, ताकि हमारे देश में क्या है, ये देखो एंटी Poverty मेजर्स पढ़ रहे हैं हम, एंटी Poverty मेजर्स का दूसरा प्लैंक जो है anti poverty, targeted anti poverty programmes, तो ये ध्यान दिया जा रहा है कि Poverty लाइन से लोगों को ऊपर लाया जाए, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट चीज, by organising, organising them into self help groups. आगे क्या है, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना। प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना किस चीज पे बात करता है? It was launched in 2000, 2000 में लॉन्च किया गया था, ठीक है। एडिशनल अब ग्रामोदय योजना, तो ये भी ग्रामोदय पूरे के पूरे विलेज को डेवलप करवाने की बात, बात की जा रही है, ग्रामोदय पूरा का पूरा गांव उदय करे, ठीक है। तो additional central assistance is given to states for basic services. तो यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को असिस्टेंस दे रही है for, uh, basic services such as primary health, primary education and rural shelter, rural drinking water and rural electrification. तो ये सारी चीजों पे फोकस किया गया। अब इसका आउटकम क्या निकल के आया, ये भी मतलब आपने इतना कुछ तो कर लिया, तो इसका आउटकम क्या निकल के आया, आउटकम समझिए। देखो हमने अभी तक यहाँ पे क्या देखा, हमने देखा गवर्नमेंट की क्या स्ट्रेटेजी रही है, गवर्नमेंट की ये दो प्लैंक्स पे स्ट्रेटेजी रही है। यहाँ पे हमने देखा कि हाँ इस तरह से इकोनॉमिक ग्रोथ के थ्रू Poverty कम हुई है, लेकिन आ, कहीं कहीं क्या देखने को मिला, कहीं कहीं ये देखने को मिला कि कुछ लोग पीछे छूट गए, उनके लिए हमने टारगेटेड एंटी Poverty प्रोग्राम लाए। अब अभी भी क्या होता है कि जैसे जो अगर आप देखोगे टारगेटेड एंटी Poverty प्रोग्राम के आउटकम में, तो आ, Poverty को एरेडिकेट करना तो प्रायोरिटी रही है, लेकिन कहीं कहीं पे कोई कोई लोग छूट गए। कैसे छूट गए अभी भी कि शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब जो है, तो रूरल एरियाज में कभी-कभी कास्ट डिस्क्रिमिनेशन, सोशल डिस्क्रिमिनेशन जो होता है, ठीक है, जो सोशल स्ट्रक्चर होता है उसके चलते लोग डिप्राइव हो जाते हैं, तो उन्हें प्रॉपर जॉब अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल पाए। तो यहाँ पे भी कुछ लूप होल है, but still government is trying to implement these policies at their best, ठीक है। कोशिश की जाती है कि हाँ सभी को क्या मिल सके, इक्वल बेनिफिट्स मिल सके। क्लियर है? तो this was all about anti poverty measures. अब अभी हमें ये देखना है कि आपने जितना किया बहुत बढ़िया, वेल एंड गुड, लेकिन अभी भी आपके सामने कुछ चैलेंजेस हैं, तो वो चैलेंजेस जो हैं वो क्या है और उन्हें कैसे टैकल किया जा सकता है। एक बार लास्ट में हम फिर से कंक्लूडिंग टॉपिक को समझते हैं। लास्ट टॉपिक है, इसी के साथ हमारा जो चैप्टर है poverty as challenge, ये चैप्टर भी पूरा कंप्लीट हो जाएगा। I hope आपको समझ में आया कि क्या पढ़ने वाले हैं हम, ठीक है। तो दी चैलेंजेस अहेड में अगर हम देखें तो poverty, no doubt poverty had certainly decline, ठीक है। तो Poverty कहीं ना कहीं काफी हद तक क्या हुई है, डिक्लाइन हुई है, इसमें कोई डाउट नहीं, कोई दो राय नहीं है कि Poverty खत्म नहीं हुई है। Poverty खत्म जरूर हुई है, बहुत कम कर दी है हमने। और अगर हम देखेंगे इसी चैप्टर में हमने आगे पढ़ा था कि पहले कितनी Poverty हुआ करती थी, 45% जो हमारी पॉपुलेशन थी it was under poverty, ठीक है, हमने उसे काफी नीचे ले आए हैं। लेकिन एक समस्या ये भी है कि हमने डिक्लाइन जरूर की है Poverty को, लेकिन पूरी तरह से कभी खत्म ना हुई और ना हो सकती है। क्यों नहीं हो सकती है? रिलेटिव कंसेप्ट मैंने बताया है कि सभी लोगों के पास में सब कुछ बराबर पैसा जाएगा तो फिर जिसके पास कार नहीं होगी वो गरीब कहलाने लगेगा। तो अभी हमारे सामने चैलेंज क्या है? तो चैलेंज यही है, but reducing poverty remains India's most compelling challenge, ठीक है। तो एक बहुत कंपीलिंग चैलेंज है जिसे हम कंटिन्यूसली, जिसके लिए क्या करती है हमारी गवर्नमेंट, ठीक है, हमारे पॉलिसी मेकर, सभी लोग संघर्ष करते हैं। क्लियर? तो अब चैलेंजेस में अगर देखें हम तो disparities in poverty are visible between rural and urban areas and among different states. हमने इंटर स्टेट डिस्पैरिटी देखा इसी चैप्टर में कि कुछ स्टेट्स तो बहुत ग्रो कर गए, गरीबी उन्होंने काफी हद तक खत्म कर ली है, कुछ स्टेट्स लेकिन आज भी पिछड़े हैं, पॉपुलेशन फैक्टर हो सकता है, ठीक है, लैक ऑफ रिसोर्सेज फैक्टर हो सकता है, ये सारी चीजें हैं। तो ये हो गया। उसके बाद में रूरल एंड अर्बन एरिया में, जहां अर्बन एरिया में आप लोग एक सिल्क लेके खा के उड़ा देते हो, वहीं पे रूरल एरिया में कोई इंसान दिन भर मजदूरी करता है, दिन भर पत्थर तोड़ता है, तब वो उतने पैसे कमाता है, ठीक है। तो वो दिखती बात है कि रूरल और अर्बन एरिया दोनों जगह पे क्या है, दोनों जगह पे बहुत ज्यादा डिस्पैरिटी है, दोनों जगह पे बहुत सारी चैलेंजेस हैं, दोनों जगह पे क्या है, Poverty जो है तो उनके Poverty की गैप जो है वो वाइड है, ठीक है। तो this is one of the major challenge, ठीक है। किस चीज में चैलेंज अहेड में हम देख रहे हैं कि Poverty हमारे सामने आज भी एक भूत बन के खड़ी हुई है, तो क्या क्या चैलेंजेस है, पहला ये हो गया। दूसरा है vulnerability of certain social groups. Certain social groups जैसे आप कहो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, ठीक है, विमेन, तो ये ग्रुप ऐसे हैं, these groups are most vulnerable groups in terms of poverty also. हम देखते हैं कि समाज में अगर मान लो किसी गांव में इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहा है तो उसके फ्रूट्स जो हैं, उसके जो बेनिफिट्स हैं, वो एक प्रॉस्परस क्लास तक ज्यादा पहले पहुंचेंगे as compare to the, as compare to the कह सकते हैं सो कॉल्ड लोअर कास्ट, ठीक है, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, इन लोगों को कम बेनिफिट्स मिलेंगे या फिर लेट बेनिफिट्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये जो vulnerability of certain social group हम पढ़ रहे हैं कि कुछ सोशल ग्रुप ज्यादा वल्नरेबल हैं कंपेयर किया जाए अगर इन जनरल सोसाइटी से, तो वहां पे क्या होता है, वहां पे ये होता है कि कुछ ग्रुप्स पीछे रह जाते हैं और ये हमारे सामने एक चैलेंज की तरह खड़ा हुआ है, ठीक है। अब how to overcome challenges, ये जो चैलेंजेस हैं दिखती बात है, लेकिन चैलेंजेस को ओवरकम कर लोगे तो स्ट्रेंथ बन जाएगी आपकी, ठीक। अब चैलेंजेस को ओवरकम कैसे किया जाए, तो यहां पे दिया गया this would be possible mainly due to higher economic growth, increasing stress on universal free elementary education. देखो सारे फैक्टर्स सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, अगर आप इकोनॉमिक ग्रोथ पे फोकस करोगे तो अपने आप क्या होगा कि ये चैलेंजेस ऊपर आने लगेंगे, इन चैलेंजेस से आप ऊपर आने लगोगे। Increasing stress on universal free elementary education, universal free elementary education पे फोकस किया जाए, ठीक है। Declining population growth, population growth अगर डिक्लाइन हो रही है तो उसका एक बेनिफिट रहेगा, कम जनसंख्या रहेगी तो आप ज्यादा अच्छी फैसिलिटीज दे पाओगे, तो पॉपुलेशन ग्रोथ को क्या करो, थोड़ा सा रिड्यूस करो। Increasing empowerment of the women, जो वल्नरेबल है उसे सशक्त कर दो, दिखती बात है, ठीक है। And the economically weaker section of society, और वो सेक्शन uh, those who all are economically weaker, if we are empowering them, then automatically poverty is going to be reduced. So these are some of the factors which are to be taken into consideration to overcome these challenges. Clear है? ये सारी चीजें हो गई है। अब अगर आगे देखें तो एक सबसे बड़ा चैलेंज भी यही है, क्या? Limited definition of poverty. Limited definition of poverty क्या होता है, इस चीज को समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये। हमने क्या बोला कि ये एक लाइन बना दी हमने, ठीक है, इससे ऊपर जो है वो poverty लाइन से ऊपर है तो वो अमीर है भैया, ठीक है, वो तो अंबानी हो गया, ठीक, ऐसा हमारा सोचना हो गया। मतलब कैलकुलेट तो हम ऐसे ही कर रहे हैं कि जो poverty लाइन से ऊपर है वो ठीक है, और जो poverty लाइन से नीचे है हम उसे ही गरीब बोलेंगे। लेकिन मान लो अगर कोई इंसान, जैसे poverty लाइन सपोज फॉर से सौ रुपए पर डे है और हम कोई इंसान कितना कमा रहा है, कोई एक सौ एक कमा रहा है, तो उसकी सिचुएशन इंप्रूव नहीं होगी ना, लेकिन जो बेंचमार्क था वो उससे तो ऊपर हो गया। जैसे क्या होता है कि तैंतीस नंबर लाना है पास होने के लिए, कोई चौंतीस नंबर ले आया तो उसे टॉपर थोड़ी ना बोल दोगे आप, पास तो हो गया है वो, लेकिन क्या है, बॉर्डर पे है। तो उसी तरह की कंडीशन यहां पे भी है कि our definition of poverty is very limited in its scope. हमारी जो डेफिनेशन है बहुत छोटी सी हो गई है। कैसे छोटी हो गई है? It is about a minimum subsistence level. हमारी डेफिनेशन को हमने मिनिमम सबसिस्टेंस लेवल पे रख दिया है, ठीक है। और ये जो मिनिमम सबसिस्टेंस लेवल है तो it is about a minimum subsistence level of living rather than reasonable level of living, ठीक है। दोनों में डिफरेंस समझो। हमने हमारी डेफिनेशन को मिनिमम तक रखा है बस कि हाँ इतना आपने फुलफिल कर लिया, आप इतना पैसा कमाए तो आप poverty लाइन से ऊपर आ गए। लेकिन जो मिनिमम को फुलफिल करना जरूरी नहीं कि बहुत अच्छी एक लग्जरियस लाइफ जी रहा होगा, नहीं, ठीक है। तो हमें क्या करना होगा, हमारी जो poverty की डेफिनेशन है वो लिमिटेड है, उसका स्कोप को आ, क्या करना होगा, एनहेंस करना होगा, उसके स्कोप को वाइड करना होगा, ठीक है। तो it is about minimum subsistence of level rather than reasonable living of, ठीक है, रीजनेबल लेवल ऑफ लिविंग। तो हमें उसे रीजनेबल तक लाना होगा, ऐसा कि हाँ पैसा कमा भी रहा है और चार पैसे सुकून से कमा रहा है, एक अच्छा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग जी रहा है इंसान, ठीक है। तो poverty की डेफिनेशन ही हमारी क्या है, बाय डिफॉल्ट वो फॉल्ट है उसमें, तो उसे क्या करना होगा, सुधारना होगा। Need for broadening the concept of human poverty. हमें ह्यूमन poverty की जो कंसेप्ट है उसको क्या करना है, ब्रॉड करने की जरूरत है। जैसे कि कुछ क्वेश्चंस आपकी बुक में पूछे, large number of people may have been able to feed themselves. पेट तो हर इंसान, जानवर भी पेट भर लेता है, ठीक है। तो similarly many people are feeding themselves. खा तो दो वक्त की सुबह शाम की रोटी सभी को मिल रही है, बट do they have, ठीक है, और दो वक्त की रोटी मिल रही है और वो poverty लाइन से ऊपर हो गए मान लो बहुत सारे लोग, but do they have education, क्या सभी के पास एजुकेशन है? नहीं है। और शेल्टर, क्या सभी के पास घर है? नहीं है। और हेल्थ केयर, क्या सभी को इक्वल हेल्थ केयर फैसिलिटीज मिल पाती है? जॉब सिक्योरिटी है? नहीं, बिल्कुल नहीं है, ठीक है। तो और सेल्फ कॉन्फिडेंस, ठीक है, are they free from caste and gender discrimination? So these are the issues to be debated, to be discussed, to be taken care of, ठीक है। इन चीजों पे हमें क्या देना होगा, ध्यान देना होगा कि क्या सिर्फ आप एक मिनिमम लेवल को ध्यान में रखते हुए बोल सकते हो आपकी आपकी कंट्री में poverty खत्म हो गई है तो नहीं, ठीक है। अब what are the challenges ahead, direct question ऐसे बनता है, कहानी बहुत हो गई है, मैं आपको क्वेश्चन बता देता हूं तो आप ये चैलेंजेस लिख देंगे, these are some of the challenges, limited definition of poverty, ठीक है, ये चैलेंजेस है। तो आप कंक्लूड कैसे करोगे, so working on this points we can say that eradication of poverty is is always a moving target, ठीक है। आप poverty को एरेडिकेट करना है आपको तो it is always a moving target. देखो ये जीआईएफ मुझे मिला, बहुत काफी हद तक ये बताता है, मतलब आप poverty को एक मूविंग टारगेट की तरह जिसको आपको कंटिन्यूअसली ट्रेस करना होगा, ठीक है। आपने एक अचीवमेंट अकम्प्लिश कर लिया है तो आपके सामने दूसरा चैलेंज खड़ा होगा, ठीक। तो उसी तरह से क्या है, poverty को खत्म करना भी एक मूविंग टारगेट है, और मूविंग टारगेट है तो इसका मतलब ये नहीं कि हम भी उसके पीछे मतलब प्रयास करना छोड़ दें, ठीक है, हमें भी उसके लिए काम करना होगा। और इसी के साथ हम पूर्ण आहुति डालते हैं हमारे इस चैप्टर के लिए। चैप्टर होता है कंप्लीट, ठीक है। Finally we come to an end of our chapter, सारे टॉपिक्स हमने पढ़ लिए, ठीक। किसी भी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.